साथियों, यूपी पुलिस परीक्षा की अगर बात करें तो बहुत कम दिन बचे हैं साथियों, तो इन अंतिम दिनों में ये अंतिम सौगात आपको दी जा रही है। एक ऐसे साथियों प्रश्नों की श्रृंखला आपके सामने से गुजरने वाली है, Hindi के, सामान्य ज्ञान के, MATH के और Reasoning के। जिस श्रृंखला को अगर आप साथियों तैयार कर लेते हैं, इन सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लेते हैं तो परीक्षा में साथियों इनकलाब आ जाएगा, परीक्षा बहुत आराम से साथियों क्रैक हो जाएगी। सभी के सभी साथियों विषयों के जो चुनिंदा क्वेश्चंस आपके लिए उठाए हैं सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सभी क्वेश्चंस के साथियों आने की पूरी पूरी संभावना यहां पर मैं बता रहा हूं। तो अगर बात करें साथियों, क्लास आपकी शुरू हो चुकी है। क्लास में अगर आपने एंट्री कर दी है, एग्जाम का समय अब बहुत ज्यादा नहीं बचा है साथियों, बहुत कम समय बचा है। तो कम समय में आपको जो कंटेंट पढ़ना चाहिए, जो चीज पढ़ना चाहिए, पूरा रिवीजन करोगे, सब कुछ देखेंगे आज के इस क्लास में। MATH हो, Reasoning हो, GK/GS हो या साथियों Hindi हो। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि देवनागरी वर्णमाला में वर्णमाला में ऋण है, यानी कि देवनागरी की अगर बात करें तो इसमें ये जो साथियों ऋण है ना, ये क्या है? तो ये क्या संकर व्यंजन है या संयुक्त अक्षर है या व्यंजन है या साथियों यह स्वर है? तो बचपन आपने साथियों बचपन में आपने पढ़ा होगा छोटे आ से अंग आह तक, ये वही उसी के अंतर्गत आता है। तो ये तो साथियों एक स्वर है, इसलिए सही जवाब आपका अगर है ऑप्शन नंबर डी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि नीली कमीज। साथियों आज प्रश्नों का लेवल बहुत ही धाकड़ है साथियों, बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपके लिए यहां पर लिए गए हैं जो आपके एग्जाम में आपको सीधे सीधे देखने को मिलेंगे। नीली कमीज वाला लड़का अभी अभी गया। यहां पर अगर बात करें जो रेखांकित पद है ना, रेखांकित पद आपको बताना है साथियों क्या है। देखिए नीली कमीज वाला लड़का, क्या यह संज्ञा है, क्या यह विशेषण है या क्रिया विशेषण है या प्रधान उपवाक्य? देखिए क्रिया विशेषण तो हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि क्रिया विशेषण तो विशेषण तो साथियों ये है और उसके अलावा साथियों प्रधान उपवाक्य भी नहीं हो सकता, ठीक है ना। अगर बात करते हैं साथियों यहां पर ये एक तरीके से विशेषण है। कैसे विशेषण है साथियों? तो यहां पर जब हम बात करते हैं नीली कमीज वाला लड़के की बात चल रही है, लड़के की विशेषता साथियों बताई जा रही है नीली कमीज वाले शब्दों के द्वारा, तो ये क्या हो जाएगा साथियों? एक तरीके से विशेषण हो जाएगा। तो सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सिगरी जल गई, गए निशाचर भाग। कभी भी आपको पंक्तियों को पढ़कर ऐसा महसूस हो कि यहां पर थोड़ा सा बढ़ा चढ़ाकर बात की गई है तो वहां पर साथियों हमेशा अतिशयोक्ति अलंकार आपको लगाना है। तो जिनका आंसर यहां पर ए है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। भाई का बहुवचन अगर आपसे पूछा जाए साथियों तो क्या बताओगे? भाई भाई बताओगे, भैया बताओगे, भाइयों बताओगे, क्या बताओगे? तो क्या बताना चाहिए साथियों? भाई का बहुवचन होता है भाइयों, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। उसके बाद देखिए नेता का साथियों स्त्रीलिंग अगर आपसे पूछ लिया जाए तो नेता का क्या स्त्रीलिंग नेता ही होता है या नेत्री होता है या नेती होता है, बताइए। तो नेता का स्त्रीलिंग आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों नेत्री होता है। सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। पादप का पर्यायवाची आपसे यहां पर साथियों पूछा जा रहा है, तो पादप मतलब क्या होता है साथियों? खाद होता है, पौधा होता है या पशु होता है? तो आप लोग ध्यान रखेंगे पादप साथियों पेड़ पौधों को भी एक तरीके से कहा जाता है। तो आंसर जिनका भी यहां पर ऑप्शन नंबर बी था तो बिल्कुल करेक्ट था। उसके बाद देखिए विशेषण और विशेष्य के योग से कौन सा समास बनता है, ये आपसे साथियों यहां पर पूछा जा रहा है, तो बताने की कोशिश कीजिए।
तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों, कर्मधारय समास इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है, यानी कि विशेषण और विशेष्य के योग से कौन सा समास बनता है साथियों, कर्मधारय समास बनता है। सही जवाब आपका जाएगा सी के साथ। अब उसके बाद देखिए भूत, भूतकाल की अगर बात करें या वर्तमान काल या भविष्य काल, इनको देखने वाले को साथियों क्या कहा जाता है? तो इनको देखने वाले को, यानी कि तीनों कालों को देखने वाले को क्या कहा जाता है? त्रिकालदर्शी कहा जाता है। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ। अगला प्रश्न देखिए, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग किया गया है? तो ऐसा कौन सा वाक्य है? देखिए मैं आपको अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया की यहाँ पर ट्रिक बता दे रहा हूं। मजदूर चाय पी रहा है। अब मैंने पूछा साथियों क्या पी रहा है, पी रहा है लिखा ना, तो मैंने पूछा क्या पी, क्या पी रहा है, तो उसने कहा चाय पी रहा है, तो ये आपका सकर्मक क्रिया हो जाएगी। अगर बात करें साथियों रमेश पुस्तक पढ़ रहा है, पढ़ रहा है, मैंने पूछा क्या पढ़ रहा है, तो जवाब आया पुस्तक पढ़ रहा है, तो ये सकर्मक क्रिया हो जाएगी। अम्मा खाना बना रही है, बना रही है, मैंने पूछा क्या बना रही है, तो जवाब आया खाना बना रही है, तो ये सकर्मक क्रिया आ जाएगी। यानी कि जिसमें साथियों प्रश्न पूछो और उत्तर आ जाए तो क्या होगा, वहां पर सकर्मक क्रिया होगी। लेकिन यहां पर देखिए बालक बहुत देर से रो रहा है, तो क्या मैं पूछ सकता हूं क्या रो रहा है या कैसे रो रहा है, मैं नहीं पूछ सकता हूं। तो जिसमें ऐसी कंडीशन हो साथियों वो आपका अकर्मक क्रिया हो जाएगा। तो आप लोग ध्यान रखेंगे जिनका आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर बी था तो बिल्कुल करेक्ट था। विश्व Hindi दिवस साथियों आपसे पूछा जा रहा है कब मनाया जाता है, तो बताने की कोशिश करेंगे। बताइए, देखिए Hindi दिवस अगर आपसे पूछा जाता तो, तो आप बताते साथियों चौदह सितंबर को, लेकिन विश्व Hindi दिवस आपसे पूछा जाए कब मनाया जाता है तो दस जनवरी को विश्व Hindi दिवस मनाया जाता है। सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। कृष्ण गीतावली नाम की जो काव्य ग्रंथ है साथियों इसके रचयिता आपसे पूछे जा रहे हैं। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कृष्ण गीतावली नाम का जो काव्य ग्रंथ है इसके रचयिता साथियों कौन है, तो तुलसीदास जी हैं। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। वाच्य की अगर बात करें साथियों, वाच्य कितने प्रकार के होते हैं, तो आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा साथियों एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस, तो वहां पर तो वॉइस साथियों यानी कि वाच्य दो तरह के होते हैं, लेकिन Hindi की बात करते हैं तो Hindi में साथियों तीन तरह के वाच्य होते हैं। कर्तृवाच्य होता है, कर्मवाच्य होता है और भाववाच्य होता है। अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर भाववाच्य की क्या ट्रिक है, भाववाच्य की आपको ट्रिक यहाँ पर मैं बता देता हूं। अगर किसी भी वाक्य को आपको नेगेटिविटी दिखे, जैसे कि मुझसे नहीं चला जाता है या उससे नहीं पढ़ा जाता है या उससे नहीं सोया जाता है, यहाँ पर साथियों से शब्द बहुत आता है, जैसे कि उससे नहीं चला जाता है, राम से सोया नहीं जाता है, मोहन से उड़ा नहीं जाता है, इस टाइप के वाक्य आपके भाववाच्य की श्रेणी में आएंगे। और उसके अलावा साथियों मैं आपको बता देता हूं, अगर किसी भी वाक्य में आप देखो कि कुछ लिखा हो, जैसे कि रमेश लिखा हो, ठीक है ना, रमेश लिखा और रमेश ने खाना नहीं खाया, मतलब ने कुल मिला के आ जाए तो वो आपका कर्तृवाच्य होगा, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। और कर्मवाच्य की ट्रिक मैं आपको बताऊं, अगर किसी वाक्य में साथियों लिखा हो द्वारा, कि रमेश के द्वारा खाना नहीं खाया जाता है, रमेश के द्वारा घूमने नहीं जाया जाता है, तो द्वारा लिखा हो या के द्वारा लिखा हो तो आपको वहां पर ध्यान रखना है कि कर्मवाच्य होगा। तो भाववाच्य भी मैंने आपको बताया, कर्तृवाच्य भी मैंने आपको बताया और कर्मवाच्य भी मैंने आपको बताया। यानी कि वाच्य की अगर बात करें तो तीन प्रकार के होते हैं। अब उसके बाद देखिए चिरंतन का विलोम आपसे यहां पर पूछा जा रहा है, तो चिरंतन का विलोम तो साथियों नश्वर होता है। सही जवाब आपका जाएगा डी के साथ। चलिए।
अगर बात करें साथियों स्टेशन किस भाषा का शब्द है, फ्रेंच, अंग्रेजी, डच या चीनी? तो स्टेशन साथियों इंग्लिश में आप लोग लिखा देखते होंगे ज्यादातर, तो अंग्रेजी भाषा का ये शब्द है साथियों स्टेशन। अब उसके बाद देखिए जिस समास में दोनों ही पद प्रधान हो उसको साथियों क्या कहा जाता है। जैसे कि मैं अब बताऊं यहां पर आपको, जैसे कि मैंने यहां पर एक शब्द लिखा आजकल, मैंने यहां पर साथियों एक शब्द लिखा आजकल, और कौन इसमें से प्रधान नहीं है? तो साथियों ये प्रधान भी है, ये भी प्रधान और ये भी प्रधान है। तो जिस भी शब्दों में साथियों अगर बात करें जिस समास में दोनों पद प्रधान हो वो आपका साथियों द्वंद्व समास के अंतर्गत आएगा। और एक और पहचान है द्वंद्व समास के बीच में योजक चिन्ह साथियों जरूर लिखा होगा। अब उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि आंशिक की अगर बात करें तो इसमें प्रत्यय क्या है बताने की कोशिश करेंगे, बताइए। देखिए आंशिक शब्द की अगर बात करें तो इसमें प्रत्यय क्या होगा साथियों, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, एक जो होना वो यहां पर साथियों प्रत्यय हो जाएगा। उसके बाद देखिए कुछ खास शर्तों पर किसी कार्य को करने का समझौते को क्या कहा जाता है? कर्मठता कहा जाता है, कर्मठता कहा जाता है, या बेलदारी कहा जाता है, या ठेकेदारी कहा जाता है, या संविदा कहा जाता है। तो अगर आपके एग्जाम में प्रश्न आ जाए साथियों तो संविदा आपको उत्तर लगाना है। कहा जाता है नहीं भाई कि उनकी नौकरी लगी है वो संविदा पर है, मतलब संविदा का ये होता है कि उसमें कुछ शर्त दी जाती है कि आपको इस प्रकार से काम करना है, आपको बहुत ईमानदारी से काम करना है, ठीक है, आपको इतने घंटे काम करना है, मतलब उसमें कुछ शर्तें दी जाती हैं और उस शर्तों पर ही किसी काम को करने का समझौता एक तरीके से किया जाता है, तो उसको ही संविदा कहा जाता है। अगले नंबर का प्रश्न देखिए साथियों, जिसके सदृश कोई दूसरा ना हो, जिसके समान कोई दूसरा ना हो, उसको क्या कहा जाएगा? अद्वितीय कहा जाएगा। यहां पर तो अद्वितीय नहीं होता है, अद्वितीय होता है। यहां पर साथियों दा में बड़ी ई की मात्रा लगी इसलिए गलत हो जाएगा, ये तो गलत ही है साथियों, अद्वितीय ऐसे थोड़ी ना लिखा जाता है। कैसे लिखा जाता है? जैसे आपका ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है ऐसे लिखा जाता है, इसलिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि महेश के लिए सही संधि विच्छेद की अगर बात करें तो इसमें से कौन सा है बताइए। तो महेश की जब संधि विच्छेद करेंगे तो महाधन ईश हो जाएगा। क्या हो जाएगा? महाधन ईश हो जाएगा। सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न यहां पर आपको पूछा जा रहा है कि अलंकार कौन सा है। देखिए अगर बात करें कौन रोक सकता है उसकी गति, गरज उठते जब मेघ, कौन रोक सकता है विपुल नाद। इन पंक्तियों में अलंकार बताइए, वीप्सा अलंकार है, प्रश्न अलंकार है, अर्थश्लेष अलंकार है या शब्द अलंकार है। देखिए जिन पंक्ति को आपको पढ़कर ऐसा महसूस हो कि इसमें कुछ प्रश्न पूछा जा रहा है तो वहां पर कौन सा अलंकार होता होगा साथियों? प्रश्न अलंकार होगा। देखिए कौन रोक सकता है उसकी गति, तो एक प्रश्न ही तो पूछा जा रहा है। कौन रोक सकता है विपुल नाद, तो यहां पर एक प्रश्न ही तो पूछा जा रहा है। तो ऐसी पंक्तियों को अगर आपको मालूम पड़े कि प्रश्न पूछा जा रहा है तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा साथियों? प्रश्न अलंकार होगा। सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। चलिए किस शब्द संधि विच्छेद गलत है, यानी कि कौन सी इसमें साथियों संधि विच्छेद गलत है ये आपसे पूछी जा रही है। यहां पर अगर बात करें पावक का अगर संधि विच्छेद मैं आपको बताऊं तो ऐसा ही होता है, पौधन अक होता है। यथेष्ट की संधि विच्छेद अगर आपसे पूछी जाए तो यथाधन इष्ट आपको बताना है। मधुवरी की अगर बात करें साथियों तो कैसे इसकी संधि विच्छेद होगी, मधुधन अरि होगी। लेकिन प्रतीक्षा की संधि विच्छेद यहाँ पर साथियों सही नहीं है। प्रतीक्षा की संधि विच्छेद में साथियों क्या कमी है, प्रति तो सही है लेकिन यहाँ पर छोटी ई है, इसको मैंने बड़ी ई कर दिया। तो यहाँ पर बात करें कौन सा संधि विच्छेद साथियों गलत था, तो कौन सा गलत था? ऑप्शन नंबर ए वाला गलत था और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है।
अब उसके बाद देखिए एक और अजगर ही लखी, एक और मरगराए, विकल बटोही बीच ही परियो मूर्छा खाए। इन पंक्तियों में बताना है कौन सा रस है, बताइए। तो यहाँ पर देखिए अगर बात करें साथियों, यहाँ पर आपका भयानक रस हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? यहाँ पर साथियों अजगर की बात की गई है, ठीक है ना। तो अजगर को देखकर आपको कैसा लगेगा, आपको एक भय आएगा। और जिन पंक्तियों को पढ़कर थोड़ा सा आपको भय महसूस हो साथियों, तो वहां पर कौन सा रस होता है, वहां पर भयानक रस होता है। देखिए हर पंक्ति की कोई ना कोई ट्रिक बनती है, उसमें अलंकार कौन सा है उसकी भी ट्रिक बनती है, इसमें कौन सा रस है, कौन सा छंद है, सबकी ट्रिक बनती है साथियों। चलिए इसमें से पूछा जा रहा है कर के साथियों कौन कौन से अर्थ आपके हो सकते हैं। देखिए कर को टैक्स कहा जाता है, तो यहाँ पर टैक्स नहीं है ना, ठीक है, बाकी सब में है। व्यवसाय नहीं कहा जाता तो ये कट आपका हो जाएगा। कर को रात्रि भी नहीं कहा जा सकता है, तो ये भी साथियों एक गलत हो जाएगा। कर को कल भी नहीं कहा जाता, ये भी गलत हो जाएगा। कर को हाथ कहा जाता है और किरण कहा जाता है और साथियों टैक्स कहा जाता है। तो सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि इनमें से कौन सा शुद्ध वाक्य है, ये आपको बताना है। मैंने अनेक पुस्तकें लिखी हैं, मैंने मैंने अनेक पुस्तकें लिखी हैं, यहाँ पर है तो सही लेकिन मैं अलग हो गया है और ने अलग हो गया, इसलिए अशुद्ध वाक्य एक तरीके से हो जाएगा कहीं ना कहीं। मैंने अनेक पुस्तकें लिखी, ये गलत लग रहा है या सही है बताइए। मैंने, मैं अनेक, यहाँ पर मैं आ गया, मैंने आना चाहिए था तो ये भी गलत हो जाएगा। मैंने अनेक पुस्तकें लिखी या मैंने, यहाँ पर भी साथियों वही दिक्कत आ गई। तो कुल मिला के अगर बात करें जो आपका शुद्ध वाक्य होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा और जिनका आंसर यहाँ पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए साथियों आपके सामने कुछ अक्षर यहाँ पर दे रखे हैं, अगर इन सबको जोड़ा जाए साथियों तो कौन सा ऑप्शन बनेगा, आर्यवर्त, आर्यावर्त बनेगा या आर्यवर्त बनेगा या आर्यवर्त बनेगा। तो यहाँ पर अगर बात करें ऐसा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ जाता है एग्जाम में तो कैसे आप इसको हल करोगे। देखिए बड़ा आ लिखा है ना, तो सिंपल सा बड़ा आ इसको लिख लो, ठीक है। रा लिखा हुआ है, ठीक है, तो रा की अगर बात करें उसके बाद यहां पर या लिखा हुआ है तो या हमने लिख लिया, ठीक है ना, या लिख लिया, और या में बड़ा आ लगा हुआ है तो बड़े आ की मात्रा आएगी। अब ये रा जो है ना साथियों वो यहां पर आएगा, तो ये तो हो गया आपका आर्य। अब वा लिखा हुआ है और छोटे आ की मात्रा, इसका मतलब साथियों क्या हुआ, वा में छोटे आ की मात्रा मैंने लगा दी, छोटे आ की मात्रा नहीं दिखती है, बड़े आ की मात्रा दिखती है। अब उसके बाद साथियों क्या लिखा हुआ है, रा लिखा हुआ है, और उसके बाद साथियों क्या लिखा हुआ है, उसके बाद साथियों ता लिखा हुआ है, तो ता हमने यहां पर लिख लिया। और रा की अगर बात करें, रा आपका ये लग गया। तो कुल मिला के अगर बात करें इन अक्षरों की मदद से कौन सा शब्द बनेगा, तो आर्यवर्त बनेगा। और आर्यवर्त कहां पर लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है। तो यही आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए बुरे भाव से की गई संधि को क्या कहते हैं, दुर्भी संधि, छदम संधि, कूट संधि या दुष्ट संधि। तो क्या कहा जाएगा, आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों, दुर्भी संधि कहा जाता है बुरे भाव से की गई संधि को। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से केतु का पर्यायवाची नहीं, देखिए केतु का मतलब होता है झंडा, ठीक है ना, तो इसमें से झंडे का पर्यायवाची साथियों कौन सा नहीं है, तो झंडे को झंडा कहते हैं, झंडे को पताका भी कहते हैं, निशान भी कहते हैं, लेकिन ग्रह नहीं कहते हैं, नहीं कहते हैं साथियों। तो ये आपका केतु का पर्यायवाची नहीं होगा और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। अब उसके बाद देखिए जो प्राप्त ना हो उसके लिए एक शब्द आपसे पूछा जा रहा है, उसको क्या कहा जाएगा।
अन्युलाभ कहेंगे, अलभ्य कहेंगे, विलाभ्य कहेंगे या आलभ्य कहेंगे? तो उसको साथियों क्या कहेंगे, आप लोग ध्यान रखेंगे, जो प्राप्त ना हो उसको अलभ्य कहा जाता है। सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। इनमें से किस शब्द में इल प्रत्यय नहीं है? तो किस किस शब्द में साथियों इल प्रत्यय है? देखिए जटिल में है, शामिल में है क्या, या स्नेह इल में है? है बिल्कुल है साथियों। उसके अलावा फेनिल में भी है, लेकिन शामिल में नहीं है साथियों, नहीं है तो यही आपका सही जवाब हो जाएगा। तो जिनका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए, जिसका जन्म पहले हुआ हो उसके लिए साथियों एक शब्द क्या होगा? तो आप लोग ध्यान रखेंगे जिसका जन्म पहले हुआ हो उसको साथियों अग्रज कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए साथियों प्रवृत्ति का इनमें से कौन सा विलोम है आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो प्रवृत्ति का साथियों विलोम तो निवृत्ति हो जाएगा। सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। तो प्रवृत्ति का विलोम अगर पूछा जाए तो निवृत्ति आपको बताना है, लेकिन अगर निवृत्ति का विलोम अगर आपसे पूछा जाए तो प्रवृत्ति आपको बताना है। उसके बाद देखिए कि इनमें से किसमें विरोधाभास अलंकार है, बताइए। इसमें से किसमें विरोधाभास अलंकार है, विरह है अथवा यह वरदान। ठीक है, तो यहाँ पर तो साथियों कोई विरोध नहीं आया है, विरह है या वरदान है। जान पड़ता है नेत्र देख बड़े बड़े, तो मतलब ऐसा लगता है कि नेत्र बड़े बड़े, कोई विरोध नहीं है। देख लो साकेत नगरी है यही स्वर्ग को जा रही, तो इसमें भी साथियों साकेत नगरी को बताया गया है और ये स्वर्ग की ओर जा रही, कोई विरोधाभास नहीं है। प्रियतम को समझा, प्रियतम को समझ पा कामिनी ना जा सकी ना ठहर सकी, यहां पर विरोध है साथियों, ना जा सकी ना जा सकी और ना ही ठहर सकी, तो यहां पर साथियों क्या आ रहा है, विरोधाभास अलंकार आ रहा है। तो किसी भी पंक्ति को अगर आपको पढ़कर ऐसा लगे कि यहां पर विरोध की स्थिति है तो वहां पर साथियों विरोधाभास अलंकार होगा। अब उसके बाद देखिए कलई खुलने का साथियों मतलब क्या होता है, ये एक मुहावरा है। तो कलई खुलने का मतलब होता है कपड़े की सिलाई खुल जाना नहीं, बर्तन की कलई उतरना नहीं, रहस्य प्रकट हो जाना, ये कह सकते हैं साथियों। सही जवाब जिनका भी ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल करेक्ट है। लौकिक जगत की माया में सभी फंसे हुए हैं, इस रेखांकित शब्द का सटीक विलोम आपसे पूछा जा रहा है। तो लौकिक का विलोम क्या होगा, अलौकिक होगा, कुटिल होगा, सांसारिक होगा या दुनियावी होगा? तो क्या होगा साथियों, लौकिक का विलोम आप लोग ध्यान रखेंगे अलौकिक होता है, जिनका आंसर यहां पर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। न्यून शब्द में कौन सी संधि है बताने की कोशिश करेंगे आप सभी लोग। तो जब भी साथियों मैं आपको बताता हूं, जब भी मैं आपको बताता हूं, अगर कोई आधा अक्षर आए और उसके बाद या हो और पूछा जाए उसमें कौन सी संधि है, तो उसमें साथियों यण संधि होगी। यह बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। चलिए उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी के आधार पर सही है। तो अगर बात करें साथियों तात्कालिक कैसे लिखा जाता है ये आपसे पूछा जाए। देखिए तत्काल लिखना हो तो, तो इस प्रकार से लिखा जाएगा तत्काल, लेकिन तात्कालिक लिखना हो तो कैसे लिखा जाएगा साथियों, जैसे आपका ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है ऐसे लिखा जाएगा। तो यही आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। अब उसके बाद देखिए नौ दिन चले अढ़ाई कोस, क्या पूछा जा रहा है साथियों? नौ दिन चले अढ़ाई कोस, इस लोकोक्ति का अर्थ आपसे पता पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश कीजिए। काम करने की बहुत धीमी गति, पैदल चलने की आदत होनी चाहिए, चाहे बहुत धीरे धीरे चले तो नहीं। व्यक्ति को नौ दिन तक प्रतिदिन अढ़ाई कोस पैदल चलना चाहिए, भी नहीं। पैदल चलने में बहुत समय लगता है, ये भी नहीं साथियों। कुल मिला के अगर बात करें तो नौ दिन चले अढ़ाई कोस यानी कि काम करने की बहुत धीमी गति को कहा जाता है नौ दिन चले अढ़ाई कोस। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए तो अब आपके सामने यहाँ पर साथियों सामान्य ज्ञान के प्रश्न आएंगे। अभी तक आपने देखे साथियों Hindi के प्रश्न, अब आपके सामने सामान्य ज्ञान के एकदम टॉप लेवल के क्वेश्चंस होंगे, फिर उसके बाद Reasoning के और उसके बाद साथियों MATH के प्रश्नों को आप सभी लोग यहाँ पर देखेंगे। बारदोली सत्याग्रह जो कि 1928 में हुआ था, ये किससे संबंधित है? तो आपको ध्यान रखना है इसका संबंध किससे है, सरदार वल्लभ भाई पटेल से है। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार का मुख्य कारण क्या था? यानी कि साइमन कमीशन जो था ना साथियों, इसका भारत में बहुत ज्यादा विरोध किया गया था। तो क्यों भारत में इसका बहुत ज्यादा विरोध किया गया था? क्योंकि समय से पूर्व कमीशन का गठन हुआ था, ऐसा भी नहीं सभी सदस्य क्या अंग्रेज थे। बिल्कुल साथियों, साइमन कमीशन के सभी सदस्य जो थे ना वो साथियों अंग्रेज थे और यही वजह थी कि साइमन कमीशन का विरोध किया गया था, उसका बहिष्कार किया गया था भारत में। तो जिनका आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर बी था तो बिल्कुल करेक्ट था। उसके बाद देखिए कि कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में महात्मा गांधी जी ने किस एकमात्र गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो वो साथियों दूसरा गोलमेज सम्मेलन था और वो सम्मेलन साथियों कब हुआ था? 1931 में हुआ था, जिस गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी जी ने साथियों आप लोग ध्यान रखेंगे भाग लिया था। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, पूछा आपसे जा रहा है कि पानीपत का दूसरा युद्ध साथियों कब लड़ा गया था? तो पहला युद्ध तो आप सभी लोग जानते होंगे और दूसरे युद्ध की अगर बात करें तो 1556 में साथियों लड़ा गया था। सही जवाब आपका जाएगा बी के साथ। मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? तो कितने ईसा पूर्व में साथियों आप लोग ध्यान रखेंगे 261 ईसा पूर्व में अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया था। यह प्रश्न बहुत आपसे पूछा जाता है। उसके बाद देखिए एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? कृष्ण प्रथम के द्वारा, इंद्र प्रथम के द्वारा, इंद्र तृतीय के द्वारा या कृष्ण तृतीय के द्वारा? तो इनका नाम आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों, कृष्ण प्रथम का नाम क्यों ध्यान रखेंगे? क्योंकि एलोरा का जो कैलाश मंदिर है साथियों उसका निर्माण इनके द्वारा ही करवाया गया था, कृष्ण प्रथम के द्वारा। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि गांधार कला किस काल में विकसित हुई थी, बताइए। चलिए तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों, गांधार कला की अगर बात करते हैं तो ये साथियों कुषाण काल में विकसित हुई जी। सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। अगले नंबर का प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत के किस राज्य को चावल का कटोरा कहा जाता है? साथियों देखिए अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होंगे कि इसका उत्तर क्या आंध्र प्रदेश होना चाहिए या छत्तीसगढ़ होना चाहिए। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि किस राज्य को चावल का कटोरा कहा जाता है साथियों, तो आपको बताना है आंध्र प्रदेश को चावल का कटोरा कहा जाता है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का चावल का कटोरा किसे कहा जाता है तो वो छत्तीसगढ़ साथियों को कहा जाता है। तो कुल मिला के दोनों बातें आपको ध्यान रखना है। बहुत सारे बच्चे इस टाइप के क्वेश्चन में कंफ्यूज होते हैं और गलत उत्तर को चयन करके आ जाते हैं। अगर यहाँ पर साथियों छत्तीसगढ़ लिखा होता ना तो साथियों बहुत सारे लोग छत्तीसगढ़ उत्तर को लगा देते। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसको सह्याद्री पर्वतमाला भी कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है साथियों? पश्चिमी घाट को कहा जाता है। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। विश्व में सबसे विशाल मरुभूमि इनमें से कौन सी है? तो जो सहारा मरुभूमि है ना साथियों, ये दुनिया की सबसे विशाल मरुभूमि है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। राइट आंसर आपका ए के साथ। भारत में मुद्रा स्फीति मापी जाती है तो किसके द्वारा साथियों भारत में मुद्रा स्फीति मापी जाती है? तो अगर आपके एग्जाम में ये प्रश्न आ जाए ना तो आप लोग ध्यान रखेंगे थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा भारत में मुद्रा स्फीति को मापा जाता है। सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा बताइए। देखिए साथियों अगर आप चाहते हैं कि इस साल आपके बदन पर वर्दी हो तो आपको एक तरीके से बात मैं करूं कि Hindi पर आपको पकड़ बनाना होगी, बहुत अच्छी बहुत दमदार पकड़ बनाना होगी। उसके अलावा Reasoning पर भी आपको पकड़ बनाना होगी और थोड़ी बहुत एक्सपर्ट की एक्सपर्टीज की अगर बात करें तो निपुण आपको बनना पड़ेगा थोड़ा बहुत MATH में भी। ये तीन ऐसे साथियों विषय हैं जो गेनिंग सब्जेक्ट कहलाए जाते हैं, जिसमें मैक्सिमम क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट किए जा सकते हैं और सही अटेम्प्ट किए जा सकते हैं। लेकिन सामान्य ज्ञान की जब हम बात करते हैं तो अगर बात करें, देखिए कुछ क्वेश्चंस ऐसे आ जाते हैं जिसमें बहुत कंफ्यूजन होती है, आ, हो सकता हो आपने वो क्वेश्चंस कभी पढ़े ही नहीं हो। तो कुल मिला के अगर बात करें जितना आपने सामान्य ज्ञान में अभी तक पढ़ लिया है उसको आप अगर तैयार कर लेते हैं, अब कुछ नया आपको नहीं पढ़ना है कुल मिला के, ठीक है ना। बस आपको क्या करना है, जैसे कि ऐसा नहीं कि थ्योरी वाली कोई किताब खोली आप उसको तैयार कर रहे हो, नहीं, अब आपको सिर्फ साथियों प्रैक्टिस पेपर लगाना है, ज्यादा से ज्यादा मॉक टेस्ट लगाना है। अगर उसमें नए क्वेश्चन आ रहे हैं तो उनकी तो प्रैक्टिस कर लो, लेकिन थ्योरी वाली किताब को पढ़ के प्रैक्टिस ना करो। तो कुल मिला के जो यहाँ पर आपको साथियों प्रैक्टिस पेपर करा रहे हैं, पूरे पूरे ऐसे मॉक टेस्ट कराए जा रहे हैं जो पूरे पूरे साथियों बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए, तो इनको अगर आप साथियों देख लेते हैं और उसके अलावा साथियों तो मैं कह सकता हूं बहुत आसानी से आपका एग्जाम निकल सकता है। चलिए तो उनचासवें नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपकी स्क्रीन पर है। हो सकता हो आपके एग्जाम में आ जाए, आपकी शिफ्ट में आ जाए या आपके किसी मित्र के शिफ्ट में आ जाए। चलिए अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य साथियों क्या है ये आपसे पूछा जा रहा है। शहरी गरीबी दूर करना, अनुसूचित जातियों के जीवन स्तर में सुधार करना या अल्पसंख्यक को उन्नत करना या गरीबों में सबसे अधिक गरीब की मदद करना। तो कुल मिला के जो भी गरीब हैं और उसमें जो सबसे ज्यादा गरीब हैं उनकी मदद करना ही साथियों अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य है। सही जवाब आपका जाएगा डी के साथ। चलिए अब आपसे पूछा जा रहा है कि बंद अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं? तो बंद अर्थव्यवस्था उसको भी कहा जाता है, उसको कहा जाता है जिसमें आयात भी बंद है और निर्यात भी बंद है, इसलिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। भारतीय संविधान का जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन था ना, इसका संबंध पूछा जा रहा है साथियों, इसका संबंध किससे था? तो इसका संबंध तो साथियों पंचायती राज से था, इसलिए सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। समग्र रूप से भारत के संविधान को कब लागू किया गया? तो ये आपको मालूम होना चाहिए साथियों, 26 जनवरी 1950।
को पूरी तरीके से कंप्लीटली तौर पर साथियों समग्र रूप से कहा जा सकता है कि भारत के संविधान को लागू किया गया। सही जवाब जिनका भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है। भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है बताइए। तो अपेक्षित न्यूनतम आयु साथियों कितनी होना चाहिए? कम से कम 25 वर्ष होना चाहिए। राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। अगले नंबर का प्रश्न देखिए कि जो देवदास ये उपन्यास है इसके लेखक साथियों कौन है? तो इसके लेखक कौन है? शरद चंद्र चट्टोपाध्याय हैं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। हाइड्रोजन बम आधारित है, नाभिकीय संलयन पर आधारित है, नाभिकीय विखंडन पर आधारित है या रेडियो एक्टिव विघटन पर आधारित है? किस पर आधारित है साथियों? नाभिकीय संलयन पर आधारित है या हाइड्रोजन बम। तो राइट आंसर आपका ए हो जाता है। पौधों और जंतुओं के बीच की योजक कड़ी को साथियों किस रूप में जाना जाता है, क्या कहा जाता है? तो युगलीना कहा जाता है। ये आप लोग ध्यान रखें। एग्जाम में अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि पौधों और जंतुओं के बीच की योजक कड़ी को किसके रूप में जाना जाता है, तो युगलीना के रूप में जाना जाता है। उसके बाद देखिए विटामिन बी का अन्य नाम आपसे पूछा जा रहा है साथियों बताइए। तो अगर बात करें विटामिन बी का नाम जो है ना साथियों उसको थायमिन कहा जाता है। सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने से निम्नलिखित में से किसका उत्पादन होता है? तो किसका उत्पादन होता है साथियों? विद्युत ऊर्जा का उत्पादन होता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, बताइए। उत्तर प्रदेश में 1860 ईस्वी में निम्नलिखित में से किन दो संग्रहालयों को मिलाकर एक कर दिया गया था, ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है, बताइए। तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों इलाहाबाद और लखनऊ इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है और जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है। साथियों अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक साथियों वीडियो को लाइक न किया हो तो वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजिए आप सभी लोग, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को भी साथियों ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि अगर साथियों आप टारगेट सिलेक्शन चैनल से जुड़ जाते हैं तो टारगेट सिलेक्शन चैनल का उद्देश्य ही यही है कि ज्यादा से ज्यादा सिलेक्शन देना। अब जो पढ़ेगा साथियों उसका सिलेक्शन हो जाएगा बहुत आराम से। सिलेक्शन पाने के लिए आपको एक काम करना होता है, सिर्फ आपको पढ़ना होता है और वो पढ़ना होता है जो लेवल चल रहा है, मतलब जिस तरीके के जिन जिन टॉपिक से जो जो ट्रेंडिंग टॉपिक है, जहां जहां से हाल फिलहाल में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं 2024 में। अब आपको वो नहीं पढ़ना है साथियों 2016, 15, 17, 18, 19 की बात करें। थोड़ा सा देखिए हर चीज़ का फैशन है, हर चीज़ चेंज होता रहता है, तो एग्जामिनर भी अपने आप को थोड़ा सा चेंजेस लाता रहता है और कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बुलाता है ये भी चेंज करता रहता है साथियों हर 2 से 3 साल में, ठीक है ना। तो कुल मिला के साथियों अगर बात करें इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ए हो जाता है। अब उसके बाद देखिए देवा शरीफ उत्तर प्रदेश में कहां पर स्थित है? तो पहली बात अगर बात करें देवा शरीफ तो साथियों यूपी में स्थित है, लेकिन यूपी में ये कहां पर स्थित है? तो यूपी के साथियों बाराबंकी जिले में स्थित है। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। चलिए अब उसके बाद देखिए भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय ये साथियों कब बना? तो ये कब बना? ये 2000 में साथियों बना, इसलिए सही जवाब आपका बी के साथ। उत्तर प्रदेश में विविध शोध संस्थान है, ठीक है। निम्न में से कौन सा शोध संस्थान आगरा में स्थित है बताइए। तो इनमें से कौन सा डिफेंस रिसर्च लेबोरेटरी नहीं, सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट नहीं, area delivery research and defence institute बिल्कुल साथियों। अगर बात करते हैं ऑप्शन नंबर सी वाला अगर संस्थान की बात करें तो यह कहां पर स्थित है?
ये साथियों आगरा में स्थित है, इसलिए राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है, पूछा आपसे जा रहा है कि एक से रंगरूट चुना जाता है, चुना जाता है कांस्टेबल में से, हेड कांस्टेबल में से, उप निरीक्षकों में से, उपरोक्त में से, सभी में से। तो कांस्टेबल में से साथियों एक से रंगरूट चुना जाता है, राइट आंसर आपका ए हो जाता है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से महिलाओं के लिए पुलिस में साहस व चुनौती वाला पद कौन सा है? तो महिलाओं की अगर बात करें पुलिस में साहस और चुनौतियां, चुनौतियां बहुत आती है, और अगर बात करें साथियों कांस्टेबल इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि निर्धन व अशक्त नागरिकों के लिए मुक्त विधिक सहायता संविधान के कौन से अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है? तो कौन से अनुच्छेद में इसका वर्णन मिलता है साथियों? अनुच्छेद उनतालीस के काम में इसका वर्णन मिलता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। अब उसके बाद देखिए कि चार अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो विश्व पशु कल्याण दिवस की अगर बात करें, पूछ लिया जाए कि पशु कल्याण, विश्व पशु कल्याण दिवस कब मनाया जाता है, तो चार अक्टूबर को मनाया जाता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका जाएगा डी के साथ। चलिए उसके बाद देखिए जैविकीय संदूषक के अंतर्गत आते हैं, तो जैविकीय संदूषक के अंतर्गत साथियों जंतुओं के मलमूत्र भी आते हैं, हानिकारक सूक्ष्मजीव भी आते हैं और मानव का मलमूत्र भी आता है। तो कुल मिला के आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो इसका मुख्यालय साथियों कहां पर स्थित है? तो जिनेवा में स्थित है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए हैकिंग, फिशिंग किस प्रकार के अपराध है? हैकिंग का नाम सुना होगा कि भाई उसने हैक कर लिया, पूरा पूरा सिस्टम हैक कर लिया, फिशिंग हो गया, तो ये किस प्रकार के अपराध है? ये साथियों आप लोग ध्यान रखेंगे, साइबर अपराध की श्रेणी में आते हैं, इसलिए राइट आंसर यहां पर जिनका भी ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। रक्तदाब की अगर बात करें यानी कि ब्लड प्रेशर की अगर बात करें तो आप अपने माता पिता में से किसी का साथियों ब्लड प्रेशर चेक करवाने जाते होंगे अक्सर, तो वो मशीन, उस मशीन का साथियों क्या नाम होता है, उस यंत्र का क्या नाम होता है? स्फिग्मोमैनोमीटर साथियों उसका नाम होता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। राइट आंसर साथियों आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। चलिए स्फिग्मोमैनोमीटर आप लोग नाम ध्यान रखेंगे। अगले नंबर का प्रश्न देखिए, किस तत्व की कमी से घेंगा रोग हो जाता है? तो जब साथियों हमारी बॉडी में आयोडीन की कमी होती है तो एक रोग हो जाता है, घेंगा रोग जिसको बोला जाता है। ये कहां पर होता है साथियों? गले में हो जाता है, गला थोड़ा थोड़ा सूजा सूजा सा लगने लगता है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति की वजह से दूध में मिठास आ जाती है? तो किसकी उपस्थिति की वजह से? लैक्टोज की उपस्थिति की वजह से साथियों दूध में मिठास आ जाती है। सही जवाब आपका बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए उज्जैन का प्राचीन काल में क्या नाम था बताइए। तो उज्जैन, उज्जैन को अगर बात करें, पहले तो इसको साथियों अवंतिका कहा जाता था, तो प्राचीन काल में इसको क्या कहा जाता था? अवंतिका कहा जाता था, और नया नाम इसका क्या है साथियों? उज्जैन है। ये दोनों पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों को हराया था, तो मराठों को किसने हराया था साथियों? अफगानों ने हराया था। राइट आंसर आपका बी के साथ। हुमायूं नामा के लेखक आपसे पूछे जा रहे हैं साथियों कौन है? तो हुमायूं नामा के लेखक कौन थी साथियों? गुलबदन बेगम थी, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, इसलिए सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो अब हम लोग यहाँ पर साथियों देखेंगे Reasoning के प्रश्न, ठीक है ना। तो Reasoning के प्रश्न और उसके बाद साथियों MATH के प्रश्नों की तरफ बढ़ेंगे। तो Reasoning का साथियों पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, देखिए और सही जवाब देने की कोशिश कीजिए कि एक घड़ी है, उस घड़ी में एक बजकर तीस मिनट हो रहा है, यानी कि डेढ़ बज रहा है। यदि मिनट की सुई, पहले मैं आपको ये बता दूं साथियों डेढ़ किस टाइप से बनता है ये आपको पता होगा, लेकिन मुझे प्रश्न का जवाब देना है तो मैं आपको ये बताऊंगा। देखिए यहां पर अगर बात करें, यहां पर साथियों कुछ होगी घंटे की सुई, यहां पर घंटे की सुई होगी और मिनट की सुई साथियों आपकी यहां पर होगी। तो ये घंटे की सुई मैंने आपको बता दी, मिनट की सुई डेढ़ आपका ऐसे बजेगा। यहां पर कहा जा रहा है कि एक घड़ी में डेढ़ बज रहा है, यदि मिनट की सुई दक्षिण की तरफ है, बिल्कुल साथियों मिनट की सुई दक्षिण की तरफ है, तो, तो घंटे की सुई किस दिशा में होगी? तो घंटे की सुई तो साथियों इस दिशा में होगी। अगर बात करें ये ऊपर वाली दिशा आपकी होती है उत्तर की दिशा और ये वाली आपकी दिशा होती है साथियों पूर्व की दिशा, तो और सुई है आपकी इस दिशा, तो क्या कहा जाएगा? उत्तर पूर्व की दिशा में साथियों घंटे की सुई है, तो उत्तर पूर्व आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। तो उत्तर पूर्व कहां पर लिखा हुआ है? उत्तर पूर्व आपका ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, तो जिनका आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है यदि हवा को जल कहा जाता है, जल को लाल कहा जाए, लाल को फल कहा जाए, फल को आम कहा जाए, तो मछली साथियों कहाँ रहेगी? मुझे इतना पता है कि मछली जल में रहती है और जल को यहाँ पर साथियों लाल कहा गया है, इसलिए सही जवाब आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगले नंबर का साथियों प्रश्न देखिए कि संजीव पूरब की ओर, यानी कि एक डायरेक्शन वाला साथियों क्वेश्चन है। तो यहाँ पर अगर बात करें, देखिए डायरेक्शन वाला जब भी सवाल आता है मैं आपको इस पूरे चैप्टर का साथियों जो निचोड़ है एक तरीके से वो बताने की कोशिश करता हूं। मान लीजिए सबसे पहली बात तो आपको ध्यान रखना है साथियों, अगर आपसे प्रश्न में कहा जाएगा कि दाएं मुड़िए, क्या कहा जाएगा? अगर आपसे दाएं मुड़ने को कहा जाए तो आपको सीधे हाथ पे मुड़ जाना है, ठीक है ना, सीधे हाथ पे मुड़ जाना है। लेकिन अगर आपसे प्रश्न में कहा जाए साथियों कि बाएं आपको मुड़ना है, तो बाएं जब भी कहा जाए तो आपको साथियों उल्टे हाथ पे मुड़ जाना है। अब दूसरी बात मैं आपको साथियों क्या बताता हूं, मान लीजिए एग्जाम हॉल में बैठे आपको नहीं पता उत्तर पूरब पश्चिम दक्षिण किधर है, तो आप मान लेते आप यहां पर हैं, आपके सीधे हाथ पे साथियों पूर्व होगा, आपके सीधे हाथ पे पूर्व होगा, आपके ऊपर की तरफ साथियों उत्तर होगा, आपके नीचे की तरफ साथियों क्या होगा, आपके नीचे की तरफ साथियों दक्षिण होगा और आपके उल्टे हाथ पे साथियों पश्चिम हो जाएगा। इतनी बात आपको मालूम होना चाहिए। चलिए अब हम बढ़ते हैं साथियों इस प्रश्न की तरफ। संजीव पूर्व की ओर 50 मीटर चला, तो पूर्व किधर है साथियों? पूर्व इधर है, 50 मीटर हमने संजीव को चला दिया। अब उसने दाहिनी ओर मुड़ा, दाहिनी मतलब सीधे हाथ पे, आपका मुंह जब इधर होगा तो सीधा हाथ यही होगा, तो 30 मीटर चलता है, 30 मीटर हमने चला दिया। उसके बाद अब फिर वो दाईं ओर मुड़ा और 50 मीटर चला, तो दाईं ओर मुड़ा मुड़ा और साथियों 50 मीटर चला दिया। जब ये 50 है तो इसकी भी दूरी लगभग लगभग यही 50 होगी, तो 50 मीटर हमने फिर से चला दिया। कहा जा रहा है वो अपनी मूल स्थिति से, मूल स्थिति उसकी ये है, मूल स्थिति से कितनी दूर है, यानी कि मूल स्थिति से कितनी दूर है अगर बात करें इसकी, तो ये जितने साथियों दूरी होगी वही तो ये, ये दूरी होगी, तो 30 मीटर दूर है कहा जा सकता है। सही जवाब अगर आपका है ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बताइए क्या होगा राइट आंसर। पहले दो आया, दो के बाद साथियों ये चार आ गया, चार के बाद साथियों बारह आ गया, बारह के बाद अड़तालीस आ गया, अड़तालीस के बाद दो सौ चालीस आ गया। तो दो सौ चालीस के बाद आपको बताना है कि प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर कौन सा नंबर आएगा, बारह सौ, चौदह सौ चालीस, चार सौ अस्सी या नौ सौ साठ, बताइए।
देखिए यहाँ पर अगर बात करें, जब भी आपको ये लगे कि नंबर बहुत ज़्यादा गैपिंग से बढ़ रहे हैं, जिसके 48 एकदम 240 हो गया, तो वहां पर कुछ गुणा का खेल होगा, मतलब वहां पर गुणा हो रही होगी। तो दो को चार बनाने के लिए सिंपल से साथियों दो से गुणा कराया जाएगा, चार को बारह बनाने के लिए साथियों तीन से गुणा कराया जाएगा, बारह को अड़तालीस बनाने के लिए साथियों चार से गुणा कराया जाएगा, और हमें नहीं पता है कि अड़तालीस को किससे गुणा कराए दो सौ चालीस आ जाए। तो जब दो कराया, दो से गुणा कराई, तीन से कराई, चार से कराई, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर पाँच से कराएंगे। एक बार ये देख लेते हैं कि इसकी इसकी गुणा कराने पर दो सौ चालीस आ रहा है, अगर आ रहा है तो दो सौ चालीस की साथियों हम गुणा करा देंगे छह से और उत्तर हमको मिल जाएगा। तो पाँच अट्ठे चालीस होता है, चालीस का साथियों क्या लगा लिया हमने, जीरो लगा लिया और चार आपका हो जाएगा। यहाँ पर पांच चौक आपका बीस होता है, बीस और चार आपका चौबीस हो जाएगा, बिल्कुल सही साथियों। तो दो सौ चालीस की आपको कराना है साथियों गुणा छह से और देखना है क्या जवाब यहाँ पर आपका आता है। तो छह चौक आपका साथियों चौबीस हो जाएगा, छह दूना बारह और साथियों चौदह हो जाएगा, यानी कि चौदह सौ चालीस का कहीं पर ऑप्शन में है तो बिल्कुल है साथियों ऑप्शन नंबर बी में है और यही आपका बिल्कुल सही जवाब है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों धीरे धीरे लेवल आपका बढ़ रहा है, प्रश्नों की तरफ साथियों जो हम लोग चल चल रहे हैं ना, वो धीरे धीरे आपका लेवल यहाँ पर बढ़ाया जा रहा है। चलिए तो उन छात्रों में से जिन्होंने कक्षा का टेस्ट उत्तीर्ण किया है, अभिषेक ऊपर से सत्तरवां है, ठीक है ना, सत्तरवां सेवनटीन्थ है कुल मिला के। मतलब अभिषेक की अगर बात करते हैं, ये ऊपर, ये पहला नंबर, पहला नंबर पर कोई होगा, दूसरे नंबर पर होगा। उसी प्रकार साथियों जब हम बात करते हैं अभिषेक की, तो अभिषेक की अगर बात करें ना, तो अभिषेक साथियों सेवनटीन्थ स्थान पर है ऊपर से, यानी कि उसकी रैंक जो है सत्रह नंबर पर है। और नीचे से उसकी रैंक क्या है, नीचे से साथियों वो इकतीसवें नंबर पर, नीचे से अगर बात करें तो नीचे से साथियों वो इकतीसवें नंबर पर है। कभी भी साथियों अगर आपको एक बात कही जाए कि ऊपर से कोई भी बंदा, ऊपर से अभिषेक, फरहान, कुछ भी हो कुल मिला के अभिषेक ऊपर से सत्रह पर है, सत्रह नंबर पर, और नीचे से इकतीस पर है, तो हमें सबसे पहले ये मालूम होना चाहिए कि टोटल कितने इसमें लोग हैं। तो क्या करेंगे साथियों, सत्रह और इकतीस को जोड़ देंगे और जोड़ने के बाद उसमें से एक घटा देंगे, जो नंबर आएगा वही साथियों क्या होगा, वही साथियों उतने टोटल लोग होंगे। तो इसको घटाने पर साथियों, जोड़ने पर इसको क्या आएगा, यहाँ पर एक आठ आ जाएगा और यहाँ पर साथियों चार आ जाएगा, यानी कि कुल मिला के कहा जा सकता है सैंतालीस टोटल तरीके से बच्चे यहाँ पर हैं, ठीक है ना। अब अगर आपसे ये पूछा जाता कि टोटल कितने बच्चे हैं तो, तो सैंतालीस जवाब दे देते, लेकिन यहाँ पर शायद कुछ और पूछा जा रहा है। अगर आठ छात्र फेल हो गए थे तो कक्षा में कुल कितने छात्र थे, ये तो पास वाले छात्र है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर कहा गया कि उन छात्रों में से जिन्होंने कक्षा का टेस्ट उत्तीर्ण किया है उसमें से अगर बात करें तो ये पास वाले छात्र थे और फेल वाले कितने छात्र हैं, आठ छात्र हैं, तो कुल कितने छात्र हो जाएंगे साथियों, पचपन छात्र हो जाएंगे। क्या पचपन कहीं पर ऑप्शन में है? तो बिल्कुल है साथियों, ऑप्शन नंबर बी में है और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि किसी फोटो की ओर संकेत करते हुए विनोद कहता है। विनोद मान लीजिए आप हैं, कभी भी अगर ऐसे प्रश्न आए ना कि किसी फोटो की तरफ या किसी लड़की की तरफ या किसी आदमी की तरफ संकेत करते हुए इस नाम का कोई व्यक्ति देखता है, तो आप सबसे पहले एक काम करो कि उस व्यक्ति वो आप खुद को समझने लगो। तो मान लीजिए आप, आपका नाम विनोद है, क्या नाम आपका है, आपका नाम भाई विनोद है आपका नाम। अगर बात करें आपने कहा वह मेरे दादा के, आप किसकी तरफ, किसी फोटो की तरफ संकेत करके कह रहे हो, ठीक है, आप कह रहे हो मेरे दादा के इकलौ एकमात्र बेटे, तो आपके दादा के एकमात्र बेटे कौन होंगे? आपके पिताजी ही होंगे। तो आपके पिताजी की बेटी, तो भाई आपके पिताजी की बेटी कौन है? तो वो तो साथियों आपकी बहन ही होगी ना। तो आपके पिताजी की बेटी यानी कि वो फोटो किसकी है साथियों, तो कहा जा सकता है आपकी बहन की है। अब सवाल क्या पूछा जा रहा है ये देखिए कि विनोद उस फोटो वाली लड़की से कैसे संबंधित है। अब यहां पर हमें ये नहीं समझ में आता है कि विनोद मतलब अब क्या भाई बहन है ना, तो अब क्या साथियों ऑप्शन में अगर मान लीजिए ऑप्शन में भाई भी होता और ऑप्शन में बहन भी होता, यहां पर तो शायद एक ही है, तो ऑप्शन में तो आप किसको चुनते? कई सारे लोग गलत ऑप्शन लगा देते हैं साथियों और गलत फिर वहां पर कराते, बहन लगा देते हैं, कुछ लोग भाई लगा देते हैं। तो कुल मिला के अगर बात करें, मैं आपको इसकी छोटी सी ट्रिक बता रहा हूं। ये तो रिलेशन आपने निकाल लिया कि भाई बहन का रिश्ता है, विनोद उस फोटो वाली लड़की से, अब लड़की से जहां पर भी से आ जाए ना, उससे पहले जो लिखा हो लड़की, यानी कि लड़की क्या कहेगी विनोद को, तो लड़की तो साथियों क्या कहेगी, भाई कहेगी। तो ऐसे आप लोग ध्यान देंगे, यहां पर बच्चे बहुत सारे कंफ्यूजन होते हैं। आपको देखना है से से पहले कौन सा शब्द लिखा है, तो आपको देखना है ये बंदी, ये बंदी क्या कहेगी इसको, तो ये तो भाई कहेगी, इसलिए सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भाई के साथ। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है साथियों, आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कितने डॉक्टर ऐसे हैं जो खिलाड़ी और कलाकार दोनों। अब पहले इसको देख लीजिए साथियों, यहाँ पर मैं आपको साथियों बता देता हूं, समझा देता हूं एक तरीके से, आप लोग थोड़ा सा धैर्य रखिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब हम साथियों बात करते हैं कि ये जो सर्किल में जितने नंबर हैं, सर्किल में साथियों जितने नंबर हैं, 4 है, 7 है, 20 है, ये सब क्या है, ये सब खिलाड़ी हैं। ये 7 एक व्यक्ति मान लेते हैं, 20 भी एक व्यक्ति, 4 भी एक व्यक्ति, ये सब साथियों खिलाड़ी हैं। और यहाँ पर अगर बात करें साथियों, ये आपके क्या हो जाएंगे, ये आपके नंबर जो हो जाएंगे ना, ये 25 क्या हो जाएगा, ये सिर्फ डॉक्टर हो जाएगा। और अगर ये 10 की बात करें, ये डॉक्टर भी है और ये साथियों कलाकार भी है, क्योंकि ये इस वाले में आ रहा है। 4 की अगर बात करते हैं तो ये खिलाड़ी भी है, देखिए ये डॉक्टर भी है और ये साथियों कलाकार भी है। तो आपसे अगर ऐसा पूछा जाता कि एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बताइए या एक ऐसा नंबर बताइए जो खिलाड़ी भी है, जो डॉक्टर भी है, जो कलाकार भी है, तो आपको 4 बताना होता। लेकिन अगर आपसे ऐसे पूछते कि मुझे एक ऐसा नंबर बताइए कि जो सिर्फ और सिर्फ कलाकार है, तो 40 आप बताते। आपसे पूछा जाता है एक ऐसा नंबर बताइए जो खिलाड़ी और कलाकार दोनों है, तो 20 नंबर आप बताते। आप समझ रहे हैं ना मैं क्या आपसे कहना चाह रहा हूं। चलिए अब प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, कितने डॉक्टर ऐसे हैं जो खिलाड़ी और कलाकार दोनों हैं, कितने डॉक्टर ऐसे हैं जो खिलाड़ी और कलाकार दोनों हैं। तो कितने डॉक्टर ऐसे हैं, डॉक्टर वाला तो साथियों ये होगा, ये सारे हैं। अब कितने ऐसे डॉक्टर हैं साथियों जो क्या पूछा जा रहा है, जो खिलाड़ी भी हैं और साथियों जो कलाकार भी हैं, ये आपसे सिंपल सा पूछा जा रहा है। तो देखिए अब खिलाड़ी की अगर बात करें ये आ गए, ये खिलाड़ी आ गया। डॉक्टर की अगर डॉक्टर कलाकार की अगर बात करें तो कलाकार वाले में भी आ गया। तो कुल मिला के अगर बात करें 4 एक ऐसा नंबर है जो डॉक्टर तो है लेकिन साथ में खिलाड़ी भी है और कलाकार भी है। चलिए तो यहां पर अगर बात करें आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, और जिनका आंसर यहां पर 4 था तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए साथियों कितने कलाकार खिलाड़ी हैं, अब आपसे ये पूछा जा रहा है कितने कलाकार खिलाड़ी हैं। तो कलाकार की अगर बात करें यहां पर साथियों जब हम बात करते हैं ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका कलाकार वाला हो जाएगा। तो कितने कलाकार ऐसे हैं जो खिलाड़ी भी हैं, तो साथियों मैं कहूंगा ऑप्शन नंबर क्या होगा, कितने कलाकार ऐसे हैं जो खिलाड़ी हैं।
एक तो 20 की अगर बात करते हैं तो 20 आपका क्या है, ये कलाकार है और खिलाड़ी भी है, और 4 की अगर बात करते हैं तो ये भी साथियों कलाकार है और खिलाड़ी भी है। क्योंकि प्रश्न में ये नहीं कहा गया था कि कितने ऐसे कलाकार हैं जो खिलाड़ी तो हैं लेकिन डॉक्टर नहीं है, ये नहीं कहा गया था। अगर ये कहा जाता तो हमारा उत्तर 20 होता। प्रश्न में यह कहा गया कितने ऐसे कलाकार हैं जो खिलाड़ी हैं, ठीक है ना। तो खिलाड़ी तो साथियों ये भी है और खिलाड़ी ये भी है, भले डॉक्टर है तो क्या हुआ, मना थोड़ी ना किया गया है। तो कुल मिला के 24 देखते हैं क्या 24 कहीं साथियों ऑप्शन में है, अगर है तो वही आपका सही जवाब हो जाएगा। तो कुल मिला के साथियों 24 तो ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए में है, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखिए एक और प्रश्न है साथियों, कितने कलाकार ऐसे हैं जो ना तो खिलाड़ी हैं और ना ही डॉक्टर हैं, ये अब आपसे साथियों पूछा जा रहा है। देखिए कितने कलाकार ऐसे हैं जो ना तो खिलाड़ी हैं ना डॉक्टर हैं, कितने कलाकार ऐसे हैं, देख लीजिए साथियों कितने कलाकार ऐसे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है साथियों ये 40 वाले इतने कलाकार जो हैं ना तो साथियों ये डॉक्टर हैं क्योंकि डॉक्टर ये सारे हैं, और ना ये खिलाड़ी क्योंकि कलाकार खिलाड़ी ये सारे हैं। तो 40 साथियों इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। देख लेते हैं साथियों 40 कौन से ऑप्शन में है, 40 तो आपका ऑप्शन नंबर डी में है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए साथियों Reasoning की अगर बात करें, ऐसा महारथी मैं आपको बना दूंगा Reasoning में कि एक सिंगल क्वेश्चन भी आपका नहीं छूटने पाएगा एग्जाम में। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि कौन सा चित्र कुत्ते, पालतू और बिल्लियों को दर्शा रहा है, ये आपसे यहां पर पूछा जा रहा है, तो बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। देखिए यहां पर अगर बात करें साथियों कौन सा चित्र, कौन सा चित्र पालतू और चित्र कुत्तों, पालतू और बिल्लियों को दर्शा रहा है, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। देखिए ये आपका क्या बन जाएगा, ये मान लीजिए साथियों आपका पालतू बन गया, ठीक है ना। ये आपका साथियों यहाँ पर कुत्ते यहाँ पर नहीं बना सकते ऐसे, और बिल्लियां ऐसे नहीं बना सकते, क्यों? क्योंकि ये कुत्ते ये बिल्लियां क्या सभी कुत्ती हैं, कुत्ते और बिल्लियां पालतू होते हैं। दुनिया के सभी कुत्ते बिल्लियां पालतू होते हैं ऐसा नहीं है साथियों, कुछ कुत्ते पालतू भी होते हैं और कुछ बिल्लियां पालतू भी होती हैं और कुछ बिल्लियां जंगली भी होती हैं, कुछ बाहर इधर उधर भी घूमने वाली होती है और कुछ कुत्ते भी बाहर घूमने वाले होते हैं। तो कुल मिला के आपका इस टाइप से बनेगा कि ये जो सर्किल के अंदर आ रहा है पार्ट ना, ये कुत्ते हैं और ये वो कुत्ते हैं जो पालतू हैं। और अगर बात करें ये जो बाहर आ रहा है ना, ये बाहर आवारा घूमने वाले कुत्ते पालतू नहीं है। ऐसी बिल्लियों का भी होता है जो यहाँ पर आपको दिख रही है, ये बिल्लियाँ कैसी हैं, ये बिल्लियाँ साथियों घरेलू हैं, पालतू हैं, लेकिन ये बिल्लियाँ बाहर घूमने वाली हैं, जंगली बिल्लियां एक तरीके से कहा जा सकता है। तो यहां पर बात करें ऐसा कहां पर साथियों आपको नजर आ रहा है, ऐसा तो ऑप्शन नंबर ए में नजर आ रहा है, तो आंसर भी आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि कौन सा चित्र मेजें, कुर्सियां और फर्नीचर को दर्शा रहे हैं। देखिए फर्नीचर के अंतर्गत ही तो आएंगी, मेजें भी आएंगी, कुर्सियां भी आएंगी। तो इस टाइप का साथियों आपको कहां पर नजर आ रहा है ये एक बार हम लोग साथियों देख लेते हैं। ऐसा तो साथियों आपको ए बी सी सी में साथियों नजर आ रहा है, तो सी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए एक और साथियों प्रश्न है कि कौन सा चित्र बैगन, कौन सा चित्र बैगन, मांस और सब्जियों को दर्शा रहा है, बताइए। क्या सब्जियों के अंतर्गत बैगन आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा। क्या सब्जियों के अंतर्गत मांस आ जाएगा? तो मांस साथियों नहीं आएगा। तो अगर बात करें ये आपकी सब्जियां हो गई, सब्जियों के अंतर्गत ही आपका बैगन आ गया, लेकिन मांस ये साथियों अलग से बन जाएगा क्योंकि इनका इनका रिलेशन बिल्कुल नहीं है। तो ऐसे की अगर बात करें आपको साथियों कौन से ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए में नहीं, बी में नहीं, सी में नहीं, डी में साथियों ऐसा देखने को मिल रहा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा साथियों, ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। ये रहा आपका डी जो कि विकल्प नंबर सी में है। चलिए उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। चलिए साथियों उसके बाद देखिए कि रेडियो का संबंध श्रोता से, मतलब रेडियो की अगर बात करें तो ये श्रोता सुनते हैं, फिल्म की अगर बात करें देखी जाती है, तो रेडियो की अगर बात करें सुना जाता है, तो फिल्म को साथियों देखा जाता है दर्शकों के द्वारा। तो दर्शक कहाँ है साथियों, ऑप्शन नंबर बी में, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। गाय के बच्चे को साथियों क्या कहा जाता है, तो गाय के बच्चे को साथियों बछड़ा कहा जाता है। उसी प्रकार शेर के बच्चे को क्या कहा जाता है, पिल्ला बिल्कुल नहीं, चूजा नहीं साथियों, शेर कहा जाता है, नहीं शेर नहीं कहा जाएगा, शावक कहा जाता है। ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। अब उसके बाद देखिए कब का संबंध साथियों जैसे समय से है, तो कहाँ का संबंध क्या होगा। मैंने आपसे पूछा साथियों कब, तो आपने मान लीजिए समय बता दिया, तो फिर मैं अगर आपसे पूछूं कहाँ, तो आप क्या घन बताओगे? नहीं। क्या आप दिन क्यों बताओगे? दिन तो मैं कहाँ के लिए दिन क्यों आएगा, दिन तो आ ही नहीं सकता साथियों। कहाँ पूछो तो घड़ी बताओ क्यों, हाँ, लेकिन कहाँ अगर कहूंगा तो स्थान साथियों आप लोग जरूर बता दोगे। तो कुल मिला के कब का संबंध जैसे समय से है वैसे कहाँ का संबंध स्थान से होगा, इसलिए राइट आंसर आपका डी के साथ जाएगा। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, या आपसे जरूर पूछे जाते हैं इस टाइप के क्वेश्चन साथियों आपके एग्जाम में ना बने साथियों, ऐसा हो नहीं सकता। सभी कैंची चाकू है, तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं साथियों, ये आपकी मैं क्या बना लेता हूँ, ये आपकी कैंची बन गई, ठीक है ना। और ये साथियों आपकी जो कैंची है ना, ये कहा जा रहा है कि सभी कैंची, यानी कि सभी कैंची साथियों क्या है, ये सभी के सभी कैंची साथियों ये चाकू है, ठीक है। उसके बाद लिखा है साथियों दूसरा कथन है कि कुछ कैंची तलवार है, तो कुछ कैंची मान लीजिए इतनी कैंची, क्या इतनी कैंची, इतनी कैंची साथियों क्या हो जाएंगी, इतनी कैंची साथियों आपकी तलवार हो जाएंगी, ठीक है। इतनी कैंची मान लीजिए तलवार हो गई। अब निष्कर्ष देखिए और निष्कर्ष पढ़िए और देखिए कौन सा सही है और कौन सा यहां पर साथियों आपको गलत लगेगा। चलिए तो अगर बात करें कुछ चाकू तलवार है, तो चाकू कहाँ है, चाकू तो ये है, कुछ चाकू तलवार है, बिल्कुल साथियों इतने चाकू जो है ना, इतने चाकू ये तलवार है, ये तो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर बात करें सभी तलवार चाकू हैं, तो सभी तलवार चाकू कैसे हैं, सभी तलवार चाकू कैसे हो सकते हैं, सभी तलवार, ये इतनी तलवारें जो हैं साथियों, इतनी तलवार तो कह सकते हैं चाकू हैं, लेकिन ये सब तलवार थोड़ी ना साथियों चाकू हैं, तो ये आपका गलत हो जाएगा। तो कथन एक आपका बिल्कुल सही होगा। और ऐसा कहां पर लिखा हुआ है, ऐसा तो साथियों ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है कि केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए कथन में साथियों आपके सामने यहां पर लिखा हुआ है, कथन आपके सामने दे रखा है कि सभी तोप हथगोले हैं। तो यहां पर साथियों हम क्या बना लेंगे, यहां पर मान लीजिए हम तोप बना लेंगे, और कहा यह जा रहा है कि सभी तोप जो है ना वो साथियों क्या है, वो साथियों हथगोले हैं, तो यहां पर शॉर्ट में लिख लेंगे हथ, ठीक है। तो सभी तोप हथगोले हो गई। कुछ हथगोले बंदूक हैं, क्या कुछ हथगोले क्या है, मान लीजिए साथियों इतने हथगोले, क्या इतने हथगोले साथियों ये क्या हो जाएंगे, ये आपकी बंदूक हो जाएंगी, इतने हथगोले। अब निष्कर्ष को पढ़ते हैं और देखते हैं साथियों कौन सा निष्कर्ष सही है और कौन सा निष्कर्ष गलत है। चलिए।
कुछ हथगोले तोप हैं क्या? हथगोले तो ये हैं, हथगोले बिल्कुल साथियों, इतने हथगोले ना साथियों क्या है वो तोप हैं, ये कहा जा सकता है, बिल्कुल सही, तो ये तो सही हो जाएगा। कुछ तोप बंदूक हैं, कुछ तो देखिए तोप कहाँ है और बंदूक कहाँ है, ठीक है ना, तो इनका इनका संबंध नहीं है ना, तो ये साथियों गलत हो जाएगा। तो कुल मिला के साथियों यहाँ पर अगर बात करें साथियों, एक कथन यहाँ पर भी बिल्कुल सही हो जाएगा, और ऐसा कहाँ पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ, इसलिए यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, चार के सामने वाली फलक पर कौन सी संख्या आएगी, ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। देखिए और बताइए सही जवाब आपका यहाँ पर साथियों क्या हो सकता है, बताइए। देखिए यहाँ पर अगर बात करें साथियों चार के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, चार कहाँ कहाँ है, एक तो साथियों चार आपका ये है, ठीक है ना, और एक की अगर बात करते हैं साथियों एक आपका कहाँ हो जाएगा, मैं अभी आपको बता देता हूँ। एक की अगर बात करें साथियों देखिए एक चार तो आपका ये हो जाएगा, और दूसरा चार आपका ये हो जाएगा, और तीसरा चार आपका ये हो जाएगा। मुझे ये बताइए चार का यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि विपरीत कौन होगा, तो इतना तो मुझे पता है कि चार का विपरीत तीन नहीं हो सकता है, क्योंकि ये वाली आपसे पूछी जा रही कि यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा, ये तीन नहीं तीन के उधर वाली, तो चार का विपरीत साथियों एक नहीं हो सकता, चार का विपरीत साथियों तीन नहीं हो सकता, चार यहां पर है तो कहा जा सकता है चार का विपरीत दो नहीं हो सकता, बिल्कुल चार यहां पर है तो कहा जा सकता है चार का विपरीत पांच नहीं हो सकता है, यानी कि चार का विपरीत साथियों एक तीन दो पांच नहीं हो सकता। क्या एक तीन दो पांच नहीं हो सकता है, तो एक तीन दो पांच नहीं हो सकता है साथियों, एक एक तीन दो पांच ये गलत हो जाएगा। बचेगा क्या साथियों, छह बचेगा, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यानी कि चार का विपरीत साथियों छह हो जाएगा, जो इनका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है, तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, यदि फलक के ऊपर दो है तो सबसे नीचे की फलक पर कौन सा होगा, यानी कि आपसे पूछा जा रहा है कि दो के विपरीत पर साथियों कौन है, ये आपको देखना है और बताना है सही जवाब यहां पर आपका क्या होगा। देखिए दो एक तो आपका साथियों यहां पर है और एक आपका दो साथियों यहां पर है, ठीक है ना। तो अगर जब हम बात करते हैं कोई भी नंबर साथियों सेम हो जाए, जैसे कि ये और ये, मतलब ये भी सेम फलक पर है और ये भी सेम फलक पर है, सेम सेम फलक पर अगर साथियों होते हैं तो क्या होता है, ये मैं आपको यहां पर साथियों एक बार बतला देता हूं। देखिए तो चार यहां पर भी है और चार यहां पर भी है, तो अगर बात करें एक का तीन विपरीत होगा, सॉरी एक का विपरीत तीन होगा और तीन का विपरीत दो होगा, लेकिन यहां पर एक कंडीशन साथियों ये है, इस वजह से ये हम फॉलो नहीं कर सकते। यहां पर साथियों देखिए चार चार सेम होना चाहिए बिल्कुल, मतलब यहां इस फलक पर इस फलक पर सेम नंबर आना चाहिए, लेकिन शर्त यह भी है कि ये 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 और ये इन चारों फलकों में साथियों अलग अलग नंबर लिखा होना चाहिए, जबकि यहाँ पर ये जो नंबर है वो यहाँ पर नंबर लगा हुआ है, तो इसलिए इन दो पासों को हम नहीं ले सकते। अब हमें साथियों दूसरा कोई देखना होगा। अब देखिए चार यहाँ पर भी है साथियों और चार यहाँ पर भी है, और नंबर की अगर बात करें इसमें भी अलग है, इसमें भी अलग है, इसमें भी अलग है, इसमें अलग है, ये चार फलकों में बिल्कुल डिफरेंट नंबर है, कोई सेम सेम नंबर नहीं है, लेकिन यहाँ पर साथियों सेम सेम नंबर था तो इसलिए हमने इसको नहीं लिया। ये तीन और ये तीन। अब देखिए चार यहाँ पर भी, चार सेम फलक पर यहाँ पर भी, तो कहा जा सकता है साथियों तीन का विपरीत हो जाएगा पांच, सॉरी तीन का विपरीत या पांच का विपरीत तीन भी कह सकते हैं, तीन का विपरीत पांच कह सकते हैं, तो पांच का विपरीत हो जाएगा तीन और साथियों दो का विपरीत हो जाएगा एक। तो पूछा क्या गया था, दो का विपरीत एक शायद पूछा गया था, तो देख लेते हैं दो का विपरीत एक पूछा गया था, क्या पूछा गया था, दो का विपरीत क्या है साथियों, तो दो का विपरीत एक हो जाएगा और सही जवाब आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ, और जिनका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू था, कुल मिला के जो भी था बिल्कुल करेक्ट था। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका यहाँ पर क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि सरोज नीलम की सास है, ठीक है, सरोज जो है वो नीलम की सास है, तो हम इतना पहले तो कर लेते हैं कि ये आपकी सरोज हो जाएगी, ये आपके साथियों कौन हो जाएगी, पीला ले लेता हूं मैं यहाँ पर, येलो कलर साथियों मैं ले लेता हूं, येलो कलर ये मैंने यहाँ पर साथियों ले लिया। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर कहा गया है कि नीलम की सास कौन है, सरोज है। नीलम ये आपकी हो गई, एक सेकेंड, नीलम की अगर बात करें साथियों, नीलम आपकी बना लेता हूं मैं यहाँ पर, नीलम आपकी साथियों ये हो गई। और नीलम की अगर बात करें, देखिए नीलम का कोई हस्बैंड होगा तो ये नीलम का कौन हो जाएगा, ये नीलम का साथियों पति परमेश्वर हो जाएगा। इसकी जो मम्मी होंगी ना साथियों, वही कौन होंगी, वही तो साथियों नीलम की सास होंगी। और इनका नाम क्या है, इनका नाम है साथियों सरोज। तो सरोज का एक बेटा है और इस बेटी की एक बीवी है, और इन दोनों के बीच संबंध बताया गया है कि सास बहू का, ये लिखा हुआ सरोज नीलम की सास है, तो नीलम की सास सरोज है बिल्कुल। उसके बाद लिखा है नीलम जो है ना, नीलम, ये नीलम ये सोनू की भाभी है, मतलब कहा जा सकता है इस पति की, इनके पति परमेश्वर का कोई भाई होगा, और इस भाई का नाम साथियों क्या है, इस भाई का नाम है सोनू। और कहा यह गया है कि ये जो सोनू है ना, ये क्या है, ये नीलम का कौन है साथियों, ये नीलम का साथियों मतलब कुल मिला के भाभी है नीलम, सोनू की, सोनू की भाभी है। तो कहा जा सकता है कि अब हमें इतना समझ में आ गया है कि सरोज के दो बेटे हैं, एक तो आपका ये और एक ये, और इस वाले बेटे की ये बीवी है, इतना समझ में आ गया। उसके बाद लिखा है कि सोनू यानी कि ये सोनू कुंवर का पुत्र है, तो कुंवर की अगर बात करें ये आपका कौन हो जाएगा, ये कुंवर हो जाएगा और ये इसका पुत्र हो जाएगा। यानी कि कहा जा सकता है कि ये दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, ये दोनों सरोज बीवी हैं और ये आपके हस्बैंड हैं उनके सरोज के, और ये दोनों इनके बच्चे हैं और ये इनकी बहू है। उसके बाद कहा गया कि तो सरोज का कुंवर से क्या संबंध है, मैंने आपको बताया था सरोज का कुंवर से क्या, मैंने आपको ये बताया था कि कुंवर से आ जाए ना तो कुंवर क्या कहेगा सरोज को, तो कुंवर ये है, सरोज ये है, कुंवर क्या कहेगा सरोज को साथियों, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। मतलब बेटे की बीवी को क्या कहा जाएगा, बेटे की बीवी को आपसे यहाँ पर साथियों पूछा जा रहा है, ये आपको बताना है। बताइए क्या इसका राइट आंसर साथियों हो सकता है। लेकिन एक सेकंड, सरोज कुंवर का संबंध पूछा जा रहा है, तो सरोज और कुंवर का संबंध है, मतलब कुंवर क्या कहेगा सरोज को, वो तो पत्नी कहेगा, तो पत्नी साथियों कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए वाले में, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर कुंवर नीलम का नहीं पूछा गया है, अगर कुंवर नीलम का पूछा जाता तो क्या हो जाता साथियों, ये क्या कहेगा, ये तो अपनी वधु बहू कहेगा, ठीक है ना। तो ये दोनों बातें साथियों आपको ध्यान रखना है। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। तो अब तक आपने देखे साथियों Reasoning के प्रश्न, अब आप लोग यहाँ पर साथियों कुछ चुनिंदा क्वेश्चन देखेंगे MATH के। तो MATH का साथियों पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि 9000 की लागत से कांति ने एक व्यापार प्रारंभ किया, यानी कि कांति है और उसके बाद साथियों पांच माह के पांच माह के बाद इसी व्यापार में 8000 की लागत, 8000 रुपए की पूंजी लगाकर सुधाकर भी साझेदार बन गया। तो कुल मिला के साथियों दो लोग हैं, देखिए सुधाकर हैं, सुधाकर हैं और कौन है, कांति हैं। तो यहाँ पर हम लोग साथियों लिख लेते हैं, एक तो कांति है जो कि व्यापार कर रही हैं और एक साथियों कौन है, एक आपके सुधाकर हैं, ठीक है भैया।
एक कांति हो गई और एक आपके सुधाकर हो गए। कहा जाए कि 9000 की लागत से 9000 इन्होंने रुपए लगाए हैं। कितने रुपए लगाए हैं? 9000 एक कारोबार में लगाए हैं। जो उसके बाद कहा गया है कि पांच माह बाद, देखिए पूरे साल का किया जाता है तो पांच माह बाद यानी कि पांच माह तक ये लगाता रहा अपना पैसा, लेकिन पांच माह बाद ये आया और इसने कितने लगाए साथियों? 8000 लगाए सुधाकर ने, ठीक है, 8000 रुपए लगाए सुधाकर ने और साझेदारी बन गया। अंत में इस व्यापार में इतने उनहत्तर सौ सत्तर रुपए का लाभ हुआ। देखिए इसका पैसा जो लगाना साथियों वो पूरे 12 महीने के लिए लगा, लेकिन इसका पैसा कितने, ये 5 महीने के बाद तो आया था, तो साल में बचे कितने महीने साथियों? साल में 7 महीने बचे, तो इसका पैसा 7 महीने के लिए लगा। अब अगर बात करें साथियों ये क्या है, अब जितना पैसा इसने लगाया है इतने महीने के लिए, तो ये उसका लाभ हुआ एक तरीके से, मतलब कांति को इतना लाभ मिला। अगर सुधाकर की बात करें, इतना पैसा लगाए इतने महीने के लिए, इसको कैलकुलेट करोगे ये सुधाकर का लाभ निकल जाएगा, ठीक है ना। तो देख लेते हैं साथियों, इसको शॉर्ट कर लेते हैं, तीन जीरो से ये तीन जीरो, तीन जीरो से ये तीन जीरो। अगर बात करें बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर, बारह सौ चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, बारह नीमा एक सौ आठ, तो कांति की अगर बात करते हैं साथियों बारह नीमा एक सौ आठ यानी कि एक सौ आठ इसका हो जाएगा। और सुधाकर की अगर साथियों बात करते हैं तो सात अट्ठे छप्पन यानी कि ये आपका यहाँ पर छप्पन हो जाएगा। अब कुल मिला के ये क्या है, ये लाभ है। पैसा इसने लगाया इतने दिन, इतना पैसा इतने महीने के लिए, इतना पैसा इतने महीने के लिए, कैलकुलेशन करी तो ये साथियों लाभ निकल कर आया। यानी कि अगर साथियों कांति का लाभ एक सौ आठ रुपए है तो सुधाकर का लाभ छप्पन रुपए होगा और कुल लाभ साथियों हमें दे रखा है। तो हम ये निकाल सकते हैं कि अगर दोनों व्यक्तियों के लाभ का अनुपात हमें पता है और कुल लाभ हमें पता है तो हमसे अगर कांति का लाभ पूछा जाए तब भी हम बता देंगे और सुधाकर का लाभ पूछा जाए तब भी हम बता देंगे। बस इनको और थोड़ा कटिंग कर लो साथियों, क्योंकि जितना छोटा नंबर होगा उतना हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो दो से कट कर लो साथियों, दो दूना चार हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, दो पंजे दस हो जाएगा, दो चौक आठ हो जाएगा। और कट हो सकता है बिल्कुल साथियों, बिल्कुल हो सकता है। दो दूना चार हो जाएगा, दो सत्ते चौदह हो जाएगा, यहाँ पर साथियों चौदह आ जाएगा, तो सत्ताईस चौदह यहाँ पर साथियों आ जाएगा। प्लस सत्ताईस चौदह अनुपात निकला तो कांता का लाभ साथियों अगर है सत्ताईस तो सुधाकर का लाभ साथियों कितना हो जाएगा, चौदह यहाँ पर हो जाएगा। अब अगर कुल लाभ हमें पता है तो दोनों का लाभ निकालना बहुत आसान हो जाता है। कुल लाभ साथियों है उनहत्तर सौ सत्तर, तो कुल लाभ कितना है साथियों उनहत्तर सौ सत्तर कुल लाभ है। और अगर बात करें किसका लाभ पूछा है तो सुधाकर का लाभ पूछा है, सुधाकर का कितना लाभ है, चौदह लाभ है, तो चौदह लिखो और बटे में क्या लिखेंगे, इन दोनों का जोड़ लिखेंगे। इन दोनों का जोड़ क्या होगा साथियों, सात चार आपका ग्यारह हो जाएगा और यहाँ पर साथियों चार आ जाएगा, इकतालीस हो जाएगा। अब इसको कट कर लो, इकतालीस से कम इकतालीस हो जाएगा, ये भी आपका साथियों इकतालीस से कम इकतालीस यहाँ पर हो जाएगा। कितना बचेगा तो यहाँ पर साथियों आठ आ जाएगा और यहाँ पर अगर बात करें साथियों दो आ जाएगा, यानी कि दो सौ सत्तासी कुल मिला के हो जाएगा। तो इकतालीस की किससे भाग करें साथियों, किससे गुणा करें एक तरीके से कहा जा सकता है, तो यहाँ पर दो सौ सत्तासी आ जाए। देखिए अगर हम इसको मतलब कुल मिला के इकतालीस सत्ते होते मेरे हिसाब से दो सौ सत्तासी, क्योंकि सात से गुणा करेंगे साथियों तो सात एकम सात हो जाएगा और सात चौका आपका अट्ठाईस हो जाएगा। तो इकतालीस सत्ते कितने हो जाएंगे साथियों, दो सौ सत्तासी हो जाएंगे और जो जीरो बचा है वो जीरो आ जाएगा। यानी कि अब आपको सिर्फ इतना काम करना है, एक सौ सत्तर की गुणा करना है चौदह से, तो एक सौ सत्तर की गुणा हम कर देते हैं साथियों चौदह से, एक सौ सत्तर की गुणा कर देते हैं साथियों चौदह से, जीरो नहीं लगा जीरो बाद में लगा देंगे।
सात चौक आपका अट्ठाईस हो जाएगा, चार एकम चार हो जाएगा और दो आपका छः हो जाएगा। यहाँ पर अगर बात करें सत्रह आ जाएगा, यहाँ पर आठ आ जाएगा, यहाँ पर साथियों आपका तेरह आ जाएगा, यहाँ पर मतलब दो सौ अड़तीस कुल मिला के अगर दो हज़ार तीन सौ अस्सी आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और तेईस सौ अस्सी का कहीं ऑप्शन में है तो बिल्कुल साथियों ऑप्शन में है तेईस सौ अस्सी साथियों ऑप्शन नंबर सी में, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है, कितने समय में तीन प्रतिशत साधारण वार्षिक ब्याज की दर से आठ हजार का ब्याज उतना ही होगा जितना कि चार प्रतिशत साधारण वार्षिक ब्याज की दर से पांच वर्ष में छह हजार होगा। तो बहुत सिंपल सा प्रश्न, देखिए जो जो दे रखा है उसको पुट कीजिए। क्या दे रखा है, कितने समय में, पहली बात तो आपसे समय पूछा जा रहा है, तीन प्रतिशत दे रखा है तो तीन प्रतिशत हो जाएगा गुणा। अगर बात करें मूलधन कितना है साथियों तो आठ हज़ार है, मूलधन आठ हज़ार हो जाएगा। इसका समय आपसे पूछा जा रहा है यानी कि वर्ष आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है, इसकी जगह पे हम टी रख देते हैं साथियों, इसकी जगह पे हम टी रख देते हैं और भाग कितना हो जाएगा, ये वही वाला साथियों बना है कि साधारण ब्याज बराबर पी आर टी बटे हंड्रेड, तो पी क्या हो जाएगा ये हो जाएगा, आर क्या हो जाएगा ये हो जाएगा, टी ये हो जाएगा बटे हंड्रेड हो जाएगा। उसके बाद कहा गया है कितने समय में तीन प्रतिशत साधारण वार्षिक ब्याज की दर से आठ हजार रुपए का ब्याज उतना ही होगा, उतना ही होगा जितना के चार प्रतिशत, ठीक है भैया, चार प्रतिशत साधारण वार्षिक ब्याज की दर से पांच वर्ष में, पांच वर्ष में साथियों छह हजार होगा, छह हजार होगा, ठीक है। यहाँ पर बटे में साथियों सौ आ जाएगा। तो यहाँ पर कुल मिला के आपको टी पूछा जा रहा है यानी कि कितना वर्ष आपसे पूछा जा रहा है, बस साथियों और कुछ नहीं है, ठीक है ना। ये बराबर बताया गया कि जो ये है वो ये है, बराबर बताएंगे तो बराबर लिख लिया। चलिए अब इस दो जीरो साथियों ये आपके दो जीरो कैंसिल हो गए, इन दो जीरो से आपके ये दो जीरो कैंसिल हो गए, ठीक है ना। अब बचा क्या साथियों, देखिए अब अगर बात करें ये जो सब कुछ है ना साथियों वो इसके भाग में आ जाएगा। तो अब यहाँ पर तो टी लिख लेंगे बराबर साथियों ये सब लिख लेंगे, क्या क्या बचा है साठ और ये आपका चार पंजे बीस मतलब साठ हो जाएगा और साथियों चार पंजे आपका बीस हो जाएगा। और अगर बात करें ये इसके भाग में आ जाएंगे, इसके भाग में साथियों क्या आ जाएंगे, यहाँ पर तो अस्सी आ जाएगा और तीन आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा और साथियों तीन आ जाएगा, बीस एकम बीस, बीस चौक आपके अस्सी हो जाएंगे, तीन एकम तीन, तीन यहाँ पर बीस आ जाएगा, तीन दूना छः और जीरो बीस आ जाएगा, चार एकम चार, चार पंजे आपका कितना आ जाएगा बीस आ जाएगा। तो कुल मिला के अगर बात करें टी की वैल्यू क्या निकली यानी कि कितने वर्ष में साथियों पांच वर्ष इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। चलिए तो आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। यहां पर अगर बात करें किसी टंकी को एक नल 25 मिनट में भर सकता है जबकि दूसरा नल 50 मिनट में इसको खाली कर सकता है। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने मिनटों में भर जाएगी, ये आपको बताना है, बताइए। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है साथियों, किसी टंकी को एक नल 25 मिनट में भरता है तो एक नल जो है ना साथियों, मान लेते हैं कोई नल है वो 25 मिनट में तो भरता है, लेकिन एक दूसरा नल लगा हुआ है साइड में वो 50 मिनट में उसको खाली कर देता है, तो 50 में उसको 50 मिनट में उसको खाली कर देता है। तो एक ऐसा नंबर लेना होगा साथियों जो 25 के पहाड़े में भी है और 50 के पहाड़े में भी है, तो मान सकते हैं साथियों वो नंबर 50 हो जाएगा। पचास दूना साथियों पचास होता है तो यहाँ पर दूना लिख लेंगे, पचास एकम साथियों पचास होता है तो ये आपका पचास हो जाएगा। अब सिंपल से लफ्जों में कहा यह जा सकता है साथियों कि अगर बात करें एक मिनट में साथियों दो पानी भर रहा है, यही तो कहा गया है। पहला वाला क्या कहता है, पहला वाला भरता है एक मिनट में दो पानी भर रहा है तो एक मिनट में साथियों एक मिनट में कितना खाली हो रहा है, तो साथियों एक खाली हो रहा है। दो भर रहा है, एक खाली हो रहा है, दो भर रहा है, एक खाली हो रहा है, तो कहा जा सकता है साथियों एक मिनट में एक ही तो पानी भर रहा है। साथियों एक मिनट में कितना पानी भर रहा है, एक लीटर कह सकते हैं, एक लीटर पानी भर रहा है। और टोटल ये क्या है, ये टोटल पानी है। तो एक मिनट में जब एक लीटर पानी भर रहा है तो 50 लीटर पानी कितने मिनट में भरेगा साथियों, 50 मिनट में भरेगा। इसलिए सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। और डी कहां पर है साथियों, यानी कि 50 कहां पर है, 50 तो ऑप्शन नंबर डी में है। तो उम्मीद करता हूं जिस टाइप से मैंने आपको समझाया है बहुत आसान तरीके से आपकी समझ में आ गया होगा, क्योंकि किताबी भाषा में तो साथियों इसका सोल्यूशन बहुत लंबा दिया हुआ था। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब यहाँ पर आपका क्या होगा। एक समांतर चतुर्भुज का एक पार्श्व 14 सेंटीमीटर है, विपरीत पार्श्व से उनकी दूरी 16 सेंटीमीटर है, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आपसे पूछा जा रहा है। कुछ नहीं करना है साथियों, इसकी और इसकी गुणा आपस में कर देना है, यानी कि 14 गुणा साथियों 16 कर देना है, आपको समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो इसकी साथियों गुणा करके हम लोग एक बार देख लेते क्या आता है। चौदह पंजे सत्तर, चौदह छंग आपका चौरासी हो जाएगा और चौदह एकम आपका चौदह हो जाएगा। यहाँ पर चार आ जाएगा, ये आ जाएगा, ये आ जाएगा, यानी कि 224 का कहीं पर ऑप्शन में है तो बिल्कुल साथियों है ऑप्शन नंबर बी में है और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन। चलिए यहां पर अगर बात करें, एक थैली में 25 पैसे, 10 पैसे और 5 पैसे के सिक्के हैं, कितने के अनुपात में है, मतलब कहा जा सकता है कि जो 25 पैसे के सिक्के हैं ना वो अगर एक है तो ये 10 पैसे के सिक्के दो होंगे, ये 5 पैसे के सिक्के तीन होंगे, ये अनुपात इनका है। उसके बाद कहा गया है कि अगर कुल मान कितना है, 30 है। क्या साथियों कुल मान भी यहां पर दे रखा है कि अगर 30 है, तीस रुपए दे रखे हैं, मतलब कि अगर जैसे कि अगर बात करें 25 पैसे के सिक्का अगर एक है तो 10 पैसे के सिक्के अगर दो है तो 5 पैसे के सिक्के अगर तीन है तो ये कुल मिला के साथियों तीस रुपए बनेंगे जाके, ये आपको बताया गया है। तो 5 पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी, देखिए सवाल को इतना आसान बना दूंगा आपके लिए कि आप इसको बहुत आसान समझ जाओगे साथियों, और आपकी परीक्षा में आ जाए तो, तो साथियों बहुत आराम से इस प्रश्न को आप कर सकते हो। देखिए आपसे सवाल पूछा जाएगा इस टाइप का और पूछा ही पूछा जाता है। 25 पैसे दे देंगे, उसकी जगह पे हो सकता है 50 पैसे कर दें, मतलब ये तीन तरह के पैसे आपको दिए जाएंगे और ये अनुपात आपको दिया जाएगा। हो सकता है यहाँ पर दो अनुपात तीन अनुपात चार दे दे, और उसके बाद साथियों कोई रकम यहाँ पर दे देंगे तीस रुपए, चालीस रुपए, पचास, सौ, दो सौ रुपए, और एक एक पैसे पूछे जाएंगे। या तो आपसे पूछे जा सकते हैं पांच पैसे के सिक्कों की संख्या बताइए, या आपसे पूछा जा सकता है दस पैसों की संख्या संख्या बताइए, या आपसे पूछा जा सकता है पच्चीस पैसों की संख्या बताइए। तो तीनों की अगर बात करें, तीनों हम यहाँ पर निकाल के आपको दिखा देंगे। देखिए सबसे पहले अगर यहां पर हम लोग बात करते हैं कि 25 पैसे एक रुपया है, अब 25 पैसे की बात यहां पर आई है तो एक बटे चार ही तो लिखेंगे। 10 पैसे की बात आई है तो यहां पर साथियों एक बटे दस ही तो लिखेंगे। 5 पैसे की यहां पर बात आई है तो एक बटे बीस ही तो इसको लिखेंगे, ठीक है ना। ये बात आपको समझ में आ गई। अगर 50 पैसे होता तो साथियों उसको एक बटे दो हम लोग वहां पर लिखते हैं। तो इतनी बात साथियों आपको कुल मिला के समझ में आ गई है। अब देखिए यहां पर साथियों एक बटे चार है ना, तो अच्छा इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं एक एक्स।
टू एक्स और थ्री एक्स, ठीक है, ये लिख सकते हैं। अब क्या आप काम करोगे, ये एक बटे चार इसको लिखोगे ना तो एक बटे चार ना लिखो, एक्स बटे चार लिख दो, एक्स बटे ये चार हो गया, बिल्कुल सही, प्लस लगा दिया। ये क्या है, एक बटे दस यहाँ पर आएगा साथियों, एक, मतलब कुल मिला के साथियों एक रुपए में ये कितनी बार आएगा, तो चार बार आएगा, तो एक बटे चार इसलिए लिखा था। एक रुपए में ये कितनी बार आएगा, तो दस बार आएगा, तो इसलिए साथियों एक बटे दस हम यहाँ लिखेंगे। ये एक रुपए में <clears throat> ये एक रुपए में कितनी बार आएगा, तो बीस बार आएगा, इसलिए एक बटे बीस हम लोग लिखेंगे। तो अब उम्मीद करता हूं आपके समझ में आया होगा। अब यहां पर एक बटे क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा, तो एक बटे दस मत लिखो, टू एक्स बटे दो लिख दो। क्या, टू एक्स, टू एक्स बटे दो नहीं बल्कि टू एक्स बटे दस यहाँ पर लिख दो, प्लस लगा दो। यहाँ पर एक बटे बीस आएगा इसकी जगह पे, तो तीन एक्स क्या लिख दो साथियों, तीन एक्स बटे बीस लिख दो। और ये कुल रकम जो बताई जा रही है साथियों वो कितनी बताई जा रही है, तीस रुपया बताई जा रही है, तो यहाँ पर हमने तीस रुपए लिख दिया। ठीक, अब अगर बात करें देखिए ये कट रहा है, दो एकम दो, दो पंजे आपका दस हो जाएगा। तो अब यहाँ पर साथियों कैसे, मतलब अब यहाँ पर एक्स बटे पांच है, एक्स बटे चार प्लस एक्स बटे पांच प्लस तीन एक्स बटे बीस बराबर तीस, तो इसकी गुणा इससे होगी, पांच एक्स यहाँ पर साथियों हो जाएगा, तो ये आपका पांच एक्स हो गया। प्लस की अगर बात करें चार की एक्स से गुणा होगी तो ये आपका साथियों चार एक्स हो जाएगा, और चार पंजे कितना हो जाएगा साथियों, बीस हो जाएगा, तो ये आपका बीस हो गया। प्लस के बाद साथियों क्या लिखा है, तीन एक्स बटे बीस लिखा है, तो वो हमने सेम टू सेम उतार दिया। अब इन सब की रकम कितनी है साथियों, तीस है, तो तीस भी हमने लिख दिया। देखिए पांच एक्स चार एक्स कितना हो जाएगा, पांच एक्स चार एक्स इसकी जगह पर साथियों नौ एक्स आ जाएगा। अब एक बात देखिए, नीचे सेम सेम नंबर हो तो साथियों आप लोग क्या करते हैं कि जो सेम सेम नंबर है वो एक बार लिख लेते हैं और ऊपर दोनों का जोड़ कर देते हैं, यानी कि नौ एक्स का जोड़ कर देंगे, तीन एक्स से क्या आ जाएगा साथियों, बारह एक्स यहाँ पर आ जाएगा, और बराबर क्या है साथियों, तीस है। तो आपको मालूम होना चाहिए इस बीस की गुणा साथियों इस तीस से हो जाएगी और इस बारह की भाग साथियों यहां पर आ जाएगी, नीचे आ जाएगी, यानी कि एक्स बराबर की अगर बात करें क्या होगा, तीस गुणा बीस हो जाएगा और भाग में क्या आ जाएगा साथियों, बारह आ जाएगा। अब अगर कट करें दो पंजे आपका दो धाम यहाँ पर बीस हो जाएंगे, यहाँ पर छह आ जाएगा। छह की अगर बात करें कम करें तो साथियों छह कम छह, छह पंजे आपका तीस हो जाएगा। तो पांच की दस से गुणा कराएंगे साथियों क्या आ जाएगा, एक्स बराबर पचास आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर देखिए, अब आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया था कि पांच पैसे के सिक्कों की संख्या आपसे पूछी गई थी। ध्यान दीजिए, जितना मैंने आपको साथियों समझाया है उतना अगर आपकी समझ में है तो सवाल का जवाब आप बहुत आसानी से दे देंगे। चलिए, तो यहाँ पर पांच पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी बताई गई है, पांच पैसे के पांच पैसे के सिक्कों की संख्या यहाँ पर तीन बताई गई है, यानी कि तीन एक्स बताई गई है। तो अगर एक एक्स बराबर पचास है तो तीन एक्स बराबर साथियों एक सौ पचास हो जाएगा। तो सही जवाब आपका किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगर आपसे पूछता कि पच्चीस पैसों की संख्या कितनी है तो पच्चीस पैसों की संख्या तो एक एक्स है, तो साथियों क्या हो जाता, पचास आपसे हो जाता। अब देखिए एक एक इसकी संख्या कितनी है, पचास है, तो यहां पर साथियों पचास हो जाता, ठीक है ना। उसके बाद अगर बात करें कुल मिला के साथियों अगर बात करते हैं।
कि 25 पैसे के सिक्कों की संख्या क्या है, तो एक एक्स है, तो साथियों एक एक्स बराबर जब 50 है तो कुल मिला के साथियों 50 पैसों की सिक्कों की संख्या कितनी हो जाती, 50 हो जाती, और 10 पैसों की सिक्कों की संख्या 100 हो जाती, और 5 पैसे के सिक्कों की संख्या साथियों 150 हो जाती। तो कुल मिला के जो आपसे पूछा गया था वो मैंने आपको बता दिया है। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए किसी संख्या को 119 से भाग देने पर 19 शेषफल बचता है, इस संख्या को 17 से भाग देने पर क्या शेषफल बचेगा, 10, 2, 3 या 7। देखिए इस प्रकार का सवाल आपसे पूछा जाता है, इसकी बहुत आसान सी बहुत छोटी सी ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं। जो दो अंतिम नंबर है ना साथियों उनको भाग कर लो और देखो क्या शेषफल बच रहा है। 17 एकम 17, 17 एकम 17, क्या शेषफल बचा साथियों, 2 बचा ना, ये 19 है 17 से दे रहे हैं तो 2 शेषफल बचा, 2 शेषफल आपका आंसर हो जाएगा। और कौन से ऑप्शन में है साथियों, ऑप्शन नंबर बी में है। मतलब इस वाला यहां पर जो भी नंबर लिखा हो आपको कोई मतलब नहीं है। आपसे कहा जाए कि 119 से भाग देने पर 19 शेष बचता है तो इस संख्या को 17 से भाग देने पर क्या शेषफल बचेगा, तो 17 से कर दो साथियों, 19 का क्या बचेगा, 2 बचेगा, तो आपका आंसर जाएगा 2 के साथ ऑप्शन नंबर बी के साथ। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न है कि ए बी की तुलना में 3 गुना सक्षम कारीगर है, ठीक है। तो हम बना लेते हैं यहाँ पर साथियों, ये आपका ए हो जाएगा और ये आपका बी हो जाएगा। कहा जा रहा है कि ए जो है ये बी की तुलना में साथियों, बी की तुलना में 3 गुना सक्षम कारीगर है, तो ये आपका अगर तीन एक्स हो जाएगा तो ये आपका साथियों एक एक्स हो जाएगा। ये क्षमता की अकॉर्डिंग बात की गई है, क्या क्षमता की अकॉर्डिंग बात की है, यानी कि अगर ए एक समय में 3 काम करता है तो बी एक समय में सिर्फ एक ही काम करता है, यहां पर यह बात की गई। देखिए अब अगर साथियों इसका क्षमता का अपोजिट साथियों क्या होता है, क्षमता का अपोजिट की अगर बात करते हैं तो समय होता है, यानी कि दिन होता है, कह सकते हैं एक तरीके से। मतलब कुल मिला के अगर बात करें ये एक दिन में कोई काम करेगा, ये एक दिन में कोई काम करेगा तो ये 3 दिन में साथियों वही काम करेगा, ठीक है ना, तीन एक्स दिन में वही काम करेगा। जैसे कि अगर मान लीजिए दो, दो लोग हैं, ठीक है, अगर कोई काम 3 कर रहा है तो उतने ही समय में ये एक एक काम कर रहा है, तो कहा जा सकता है कि जो एक दिन में ये काम करेगा वही काम ये बंदा 3 दिन में करेगा। तो उम्मीद करता हूं समझ में आ गया आपको। तो ए जो है ना बी की तुलना में 3 गुना सक्षम कारीगर है, लिख दिया हमने, इसलिए वह एक कार्य को बी की तुलना में 60 दिन कम में कर लेता है। मतलब देखिए अब दिन आ गया यहाँ पर। अब अगर बात करें, मान लेते हैं साथियों ये इससे 60 दिन पहले इसको कोई काम दो, इसको कोई काम दो, तो ये 60 दिन पहले काम कर लेगा। मान लेते हैं जैसे अगर ये कोई काम 30 दिन में कर रहा है तो ये उस काम को साथियों कितने दिन में करेगा, ये उस काम को 90 दिन में करेगा, यानी कि 60 दिन पहले कर लेगा उस काम से, ये कहा जा रहा है। उसके बाद कहा गया है कि तद अनुसार वे दोनों मिलकर अगर काम करें तो कितने दिन में करेंगे। देखिए अगर ये करता है, मान लीजिए ए करता है कि 30 दिन में काम करता है, तो सवाल आपका वही बन गया सिंपल सा, ए करता है 30 दिन में कोई काम और बी करता है साथियों जो है ना वो 90 दिन में कोई काम करता है, तो दोनों मिलकर काम करें, कैसे करेंगे, तो एक ऐसा नंबर ले लेंगे जो कि साथियों 30 के पहाड़े में भी है और 90 के पहाड़े में भी है, तो 90 एकम 90 ले लेते हैं, ये 30 के पहाड़े में भी आता है, कितनी बार में साथियों 3 बार में, और ये कितनी बार में साथियों एक, एक बार में।
तो ये क्या नंबर, ये टोटल काम है और ए एक दिन में साथियों तीन काम करता है और बी एक दिन में एक काम करता है। तो एक दिन, एक दिन में दोनों लोग कितने काम करेंगे, चार एक दिन का काम हो जाएगा दोनों का, और टोटल काम कितना है नब्बे है। तो कहा जा सकता है साथियों कि इसको अगर भाग कर दोगे तो हमें यह पता चल जाएगा दोनों कितने दिनों में ये काम कर सकते हैं। देखिए चार दूना आठ हो जाएगा और अगर बात करें साथियों यहाँ पर ये दस हो जाएगा, फिर से चार दूना आपका आठ हो जाएगा, चार दूना आठ हो जाएगा, चार पंजे आपका यहाँ पर बीस हो जाएगा, ठीक है ना। तो अगर साथियों बात करते हैं चार एकम चार, चार दूना आठ, यहाँ पर एक जाएगा दस हो जाएगा, चार दूना आपका ये गलत लिख दिया मैंने, चार दूना आठ हो जाएगा, फिर से साथियों चार दूना आपका आठ हो जाएगा, ठीक है ना। दो बचेगा तो पॉइंट लगाएंगे यहाँ पर साथियों जीरो बढ़ा लेंगे तो दो पंजे आपका क्या हो जाएगा साथियों, दो पंजे आपका, सॉरी दो पंजे, फिर से मैं इसको करा लेता हूँ, कुल मिला के कभी कभी साथियों ऐसा हो जाता है। देखिए चार एकम चार आपका हो गया, चार दूना आठ आपका हो गया, ठीक है, एक बचा ये दस आपका हो गया, चार दूना आठ आपका हो गया, चार दूना आठ यहाँ पर साथियों चार दूना आठ, ये दो बचेगा, ये पॉइंट लगा, ये जीरो बढ़ाए, दो पंजे आपका, सॉरी चार पंजे आपका साथियों कितना हो जाएगा, चार पंजे आपका साथियों बीस हो जाएगा। तो कुल मिला के साढ़े बाईस दिन लगेंगे इस काम को करने में। और साढ़े बाईस साथियों कहाँ पर लिखा हुआ है, तो साढ़े बाईस तो साथियों यहाँ पर कहीं पर नहीं लिखा है, लेकिन राइट आंसर की अगर बात करें साथियों इसका साढ़े बाईस ही आंसर सही होगा, यानी कि बाईस सही एक बटे दो इसको हम लोग कह सकते हैं। हो सकता है ये टाइप ना हो पाया हो, लेकिन कुल मिला के जो सॉल्यूशन मैंने आपको बताया है, जिस आंसर तक मैं पहुंचा हूं वही इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब होगा। ऑप्शन में कभी कभी मिस्टेक हो जाती है तो कोई बड़ी दिक्कत साथियों यहाँ पर नहीं होना चाहिए। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका यहाँ पर क्या हो सकता है। एक सौ चौथे नंबर का, एक सौ चारवें नंबर का प्रश्न है कि एक तांबे के तार को, एक तांबे का तार है, हो सकता है बहुत लंबा हो, एक तांबे के तार को मोड़कर एक वर्गाकार बनाया जाता है। वर्ग कैसे, मतलब ये वर्गाकार जिसकी चारों भुजाएं बराबर हो, ठीक है, एक वर्गाकार बनाया जाता है। अच्छा इसका क्षेत्रफल क्या है, तो एक सौ इक्कीस इसका क्षेत्रफल है। अब मान लेते हैं साथियों ये ए है, ठीक है, और इसका क्षेत्रफल क्या होगा, ए स्क्वायर होगा, तो ए स्क्वायर बराबर साथियों एक सौ इक्कीस है, तो ए बराबर क्या हो जाएगा साथियों, ग्यारह हो जाएगा। यानी कि कह सकते हैं साथियों इसकी भुजा साथियों ग्यारह है, ये भी ग्यारह है, ये भी ग्यारह है, ये भी ग्यारह है और ये भी ग्यारह है। उसके बाद कहा गया कि यदि उसी तार को, यानी कि ये जो तार था जिससे हमने एक वर्ग बनाया था, इसी तार को मोड़कर एक वृत्त बनाया जाता है, तो ये हमने साथियों वृत्त बना लिया, तो उस वृत्त की त्रिज्या क्या होगी, यानी कि साथियों वृत्त की त्रिज्या यानी कि आर आपसे पूछा जा रहा है क्या होगी। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अगर बात करें साथियों कोई एक तार था, उस तार से हमने साथियों एक वर्ग बनाया और उसी तार की लंबाई से ही हमने एक साथियों क्या बना लिया, हमने एक बना लिया साथियों एक वृत्त बना लिया। तो कहा जा सकता है कि दोनों के परिमाप बराबर होंगे। क्या दोनों के जो परिमाप होंगे ना साथियों, दोनों के परिमाप बराबर होंगे, इतना साथियों हमको मालूम है और तो इतना मैंने आपको बता दिया। अब अगर बात करें इसका परिमाप कैसे बनेगा, इसका परिमाप पता क्या होता है, इसका परिमाप ये ग्यारह हो गया, ये भी ग्यारह हो गया, बाईस हो गया, ये ग्यारह तैंतीस हो गया, ये ग्यारह चवालीस हो गया, यानी कि इसका तो वर्ग का तो परिमाप कितना निकलेगा साथियों, चवालीस निकलेगा। तो कहा जा सकता है साथियों, अच्छा वृत्त के परिमाप क्या होता है, वृत्त का परिमाप होता है टू पाई are. तो जब इसका चवालीस परिमाप है तो इसका भी चवालीस परिमाप होगा। तो अब आपके पास जो आ गया है ना वो टू पाई आर बराबर चवालीस आ गया है, इसको मैं कट कर दिया मैंने। टू पाई आर बराबर साथियों क्या हो गया, टू पाई आर बराबर साथियों कितना हो गया, चवालीस हो गया। हमें ज्ञात क्या करना है, हमें ज्ञात करना है कि उस वृत्त की त्रिज्या क्या है, यानी कि आर का मान साथियों आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। चलिए तो देख लेते हैं साथियों, दो और पाई की वैल्यू यहाँ पर बाईस बटे सात दे रखी है, आर हमें ज्ञात करना है, आर लिख लिया, त्रिज्या हमें ज्ञात करना है, चवालीस यहाँ पर हो गई। अब इस इसकी गुणा की अगर बात करें यहाँ हो जाएगी, ठीक है, मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। देखिए चवालीस गुणा साथियों क्या हो जाएगा, सात आ जाएगा, और ये आपका जो बाईस गुणा दो है ये इसके नीचे आ जाएगा, तो दो गुणा बाईस आपका ये हो गया। बाईस एकम बाईस, बाईस दूना साथियों आपका चवालीस हो जाएगा, इस दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा, त्रिज्या आपकी कितने निकलेगी साथियों, सात निकलेगी, इसलिए राइट आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे पंद्रह, बीस, छत्तीस और अड़तालीस से भाग देने पर साथियों बार कितने, हर बार आठ शेष रहता है, ये आपसे साथियों पूछा जा रहा है। तो कोई दिक्कत नहीं साथियों, इस सवाल को किस प्रकार से करेंगे ये मैं आपको साथियों बता देता हूँ। यानी कि इसमें से वो कौन सी ऐसी संख्या है, सबसे छोटी ऐसी कौन सी संख्या है कि जिसको अगर पंद्रह से साथियों भाग देते हैं तो आठ बचता है, बीस से भाग देते हैं तो आठ बचता है, छत्तीस से भाग देते हैं तो शेषफल आठ बचता है, अड़तालीस से भाग देते हैं तो शेषफल आठ बचता है। मान लेते हैं साथियों वो ये संख्या है, ठीक है। अब अगर साथियों इसको संख्या को, इस संख्या को अगर हम साथियों मान लीजिए पंद्रह से भाग देते हैं तो शेषफल आठ बचता है, तो इसमें से अगर आठ हम माइनस कर दें और फिर हम साथियों उसको पंद्रह से भाग दें तो अगर शेषफल जीरो आया तो वो राइट आंसर हो जाएगा। एक बार देख लेते हैं तो सात सौ बीस में से अगर आठ माइनस करेंगे साथियों सात सौ बारह हो जाएगा, और देखते हैं क्या पंद्रह से साथियों विभाजित है या नहीं है। देखते हैं तीन पंजे आपका पंद्रह हो जाएगा, तीन दूना आपका छह हो जाएगा, तीन तीन आपका नौ हो जाएगा, तीन से नहीं कट रहा है तो कुल मिला के ये तो आंसर होगा नहीं। अब उसके बाद इसको देख लेते हैं, सात सौ अट्ठाईस है ना, आठ कम कर लेते क्योंकि आठ आठ शेषफल बच रहा है। अगर सात सौ बीस साथियों ये पंद्रह से विभाजित हो जाता है तो हम कहानी को आगे बढ़ाएंगे, फिर बताएंगे आंसर। देखिए देखिए तीन पंजे आपका पंद्रह हो जाएगा, तीन दूना आपका छह, तीन चौक बारह, ये तो कट जाएगा साथियों, क्योंकि पांच की अगर बात करें पांच से वो नंबर कटते हैं, ये जीरो आ जाए या पांच आ जाए, तो पांच चौक आपका कितना हो जाएगा साथियों, बीस हो जाएगा, चालीस हो, पांच अट्ठे चालीस हो, तो ये तो कट गया। अब एक बार देख लेते हैं साथियों कि बीस भी कट रहा है नहीं कट रहा है, तो सात सौ बीस से साथियों बीस कटेगा नहीं कटेगा, बिल्कुल कटेगा, सम संख्या कट जाएगा। और उसके बाद अगर बात करें छत्तीस भी एक बार कट कर लेते हैं, सात सौ बीस से साथियों छत्तीस क्या कटेगा, छह छंग आपका छत्तीस हो जाएगा, छह कम छह, छह दूना बारह, ये भी साथियों कट जाएगा। अड़तालीस की अगर बात करें सात सौ बीस से कटेगा नहीं कटेगा साथियों, अड़तालीस की अगर बात करें छह छह छत्तीस, छह सत्ते बयालीस, छह अट्ठे आपका अड़तालीस हो जाएगा, छह कम छह, छह दूना बारह हो जाएगा। आठ की अगर बात करें आठ कम आठ हो जाएगा और चार और जीरो चालीस हो जाएगा और आठ पंजे चालीस हो जाएगा, ये भी पूरा पूरा कट जाएगा साथियों। तो आंसर की अगर बात करें आंसर आपका जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर बी के साथ, ये भी नहीं तीनों से कट पाएगा, चारों से। तो कुल मिला के जिनका भी आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर तीन बटे आठ है कॉमा तीन बटे पांच है कॉमा दो बटे तीन है और एक बटे दो है, ठीक है ना।
तो इसमें से सबसे बड़ी भिन्न आपसे पूछी जा रही है। देखिए दो तरह से सवाल आपसे पूछा जा सकता है, या तो सबसे बड़ी भिन्न पूछ ले या आपसे पूछ ले कि सबसे छोटी भिन्न इसमें से कौन सी है। तो दोनों ही भिन्न मैं आपको बताने का तरीका बता दूंगा कि सबसे बड़ी भिन्न आप कैसे निकाल सकते हैं और सबसे छोटी वाली भिन्न आप कैसे निकाल सकते हैं। नंबर की अगर बात करें तो नंबर लिख लीजिए पहले, तीन बटे आठ है, बिल्कुल तीन बटे पाँच है, तीन बटे आठ हो गया, तीन बटे पाँच हो गया, दो बटे तीन हो गया, दो बटे तीन हो गया और एक बटे दो हो गया। पहले हम साथियों इसमें से और इसमें से देख लेते हैं कि कौन सी भिन्न बड़ी है, ये बड़ी है या ये बड़ी है। तो इसको हमें पता निकालने के लिए कैसे करेंगे, इस पाँच की गुना तीन से करेंगे तो क्या आ जाएगा साथियों, पंद्रह आ जाएगा। इस आठ की गुणा तीन से करेंगे क्या आ जाएगा साथियों, चौबीस आ जाएगा। तो अब मुझे ये बताइए कि ये नंबर बड़ा है या ये नंबर बड़ा है। जाहिर सी बात है साथियों ये नंबर बड़ा है, यानी कि ये भिन्न बड़ी हो जाएगी इस भिन्न से, तो इसका खेल खत्म। अब हम देखते हैं कि इस भिन्न में से और इस भिन्न में से साथियों कौन सा बड़ा है, ये हम लोग एक बार देख लेते हैं। देखिए इसको साथियों हटा दूं, ये चौबीस को मैं हटा देता हूं यहाँ पर, इसका तो खेल खत्म हो गया था। तीन तीन आपका नौ हो जाएगा, ठीक है, पांच दूना आपका दस हो जाएगा। तो कौन सी भिन्न बड़ी है, ये वाली या ये बड़ी, कौन सा नंबर बड़ा है, ये बड़ा ये छोटा है, तो इसका खेल खत्म, यानी कि इन दो भिन्नों से ये भिन्न बड़ी है। अब हम साथियों एक बार देख लेते हैं यहाँ पर कि ये वाली भिन्न बड़ी है या ये वाली भिन्न बड़ी है। तो दो दूना आपका चार हो जाएगा और साथियों तीन एकम आपका तीन हो जाएगा। तो अब कौन सी भिन्न बड़ी लग रही है, ये भिन्न बड़ी लग रही है, यानी कि ये भिन्न साथियों सबसे बड़ी है। तो कुल मिला के दो बटे तीन कौन से ऑप्शन में लिखा है, ऑप्शन नंबर सी में लिखा है, तो यही आपका राइट आंसर है। जैसे हम बड़ी बड़ी ढूंढ रहे थे ना, ऐसे हम छोटी छोटी ढूंढेंगे। जैसे कि इसमें और इसमें से हमें सबसे छोटी ढूंढना हो तो दो दूना चार और तीन एकम तीन, ये बड़ी है ये छोटी है, तो इसका खेल खत्म, ये सबसे छोटी हो जाएगा। फिर इसका कंप्रोमाइज साथियों इससे करेंगे, फिर इसका अगर बात करें तुलना इससे करेंगे, करेंगे, ठीक है ना, फिर इसकी कंपेयर सबसे करेंगे, अगर इसकी कंपेयर करने पर सबसे छोटा ये आता है तो सबसे छोटी भिन्न ये कहलाई जाएगी। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। चलिए नीचे दी गई संख्याओं का प्रेक्षण करते हुए संबंधित वर्ग का चयन कीजिए। क्या कीजिए साथियों, चयन कीजिए। तो आपसे ये पूछा जा रहा है ये जो तीन नंबर लिखे ना, आठ है, सत्ताईस है, एक सौ पच्चीस है, ये क्या है? क्या ये विषम संख्याएं हैं, क्या ये अपरिमेय संख्याएं हैं, क्या ये घनमूल संख्याएं हैं या क्या ये वर्ग संख्याएं हैं? देखिए ये अगर बात करें साथियों तो ये दो का क्या है, दो का साथियों घन है, बिल्कुल। ये सत्ताईस की अगर बात करें तो ये तीन का घन है, ये एक सौ पच्चीस की अगर बात करें तो ये पांच का घन है। तो ये साथियों अगर बात करें ये घनमूल संख्याएं हैं, ये आपको ध्यान रखना है। कुल मिला के आंसर अगर आप कहें ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। यहां पर लिखा हुआ है कि निम्न में से ग्यारह से विभाजित संख्याओं को विभेदित कीजिए, यानी कि पहले नंबर पर यह है, फिर दूसरे नंबर पर यह है, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे, छह तरह के नंबर यहां पर लिखे हुए हैं। आपको देखना है कौन कौन सी संख्या ग्यारह से विभाज्य है। तो देख लेते हैं साथियों सत्ताईस सौ इक्की, सत्ताईस सौ इक्यावन जो है वो ग्यारह से विभाजित होता है या नहीं होता है। तो सत्ताईस सौ इक्यावन यहाँ पर लिख लिया, ग्यारह से देखते हैं साथियों विभाजित होता है तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूना आपका बाईस हो जाएगा। कितने बचेंगे साथियों, पांच बचेंगे, ग्यारह पंजे पचपन तो हो जाएगा, फिर ये एक बचेगा, तो ये तो साथियों विभाजित नहीं हो पाएगा। अगर इसकी बात करें साथियों सत्ताईस सौ इकसठ क्या सत्ताईस सौ इकसठ ग्यारह से विभाज्य होगा, ग्यारह दूना आपका बाईस हो जाएंगे, पांच बचेंगे साथियों छप्पन हो जाएगा, ग्यारह पंजे आपका पचपन हो जाएगा, एक बचेगा ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह हो जाएंगे, तो ये तो साथियों विभाजित हो गया। यानी कि ये जो दूसरे नंबर वाला था साथियों ये आपका विभाजित हो रहा है, तो पहले वाला नंबर नहीं हो रहा है, ये नहीं होगा। दूसरा वाला हो रहा है, इसमें दूसरा नहीं लिखा है तो ये भी नहीं हो सकता। अब या तो ये आंसर होगा या तो ये आंसर होगा। एक बार देख देखिए, तीन भी हो रहा है, इसमें भी, इसमें भी है। चार की अगर बात करें, हाँ चार देखते हैं, अगर चार हो जाता है तो ठीक, लेकिन अगर चार नहीं होता है, चार वाला नहीं होता है तो ये आपका उत्तर होगा। चार वाला कौन सा, एक दो तीन चार, ये वाला है। ये थोड़े से साथियों उनको दूर दूर होना चाहिए था, कोई दिक्कत नहीं साथियों। छब्बीस सौ नब्बे हम लोग देख लेते हैं क्या ग्यारह से विभाजित साथियों होता है नहीं होता है, तो ग्यारह दूना आपका बाईस हो जाएगा। अगर बात करें ये आपका उनचास हो जाएगा, ग्यारह चौक आपका चवालीस हो जाएगा। अब ग्यारह चौक आपका साथियों चवालीस होगा, यहाँ पर पाँच आ जाएगा। क्या आ जाएगा साथियों, यहाँ पर अगर बात करें, यहाँ पर साथियों आपका पाँच आ जाएगा। चलिए तो अब उसके बाद साथियों यहाँ पर बात करें तो ये तो नहीं विभाजित हो पा रहा है, ये आपका नहीं विभाजित हो पा रहा है। तो अब अगर बात करें ये आपका नहीं होगा, यानी कि कुल मिला के आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा, डी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। चलिए यहाँ पर अगर बात करें, एक लड़के से किसी संख्या को तिरपन से गुणा करने के लिए कहा गया, गलती से उसने उस संख्या को पैंतीस से गुणा कर दिया। यानी कि कहा गया लड़के से कि इस संख्या को तिरपन से गुणा करो, लेकिन उसने पैंतीस से गुणा कर दिया, तो इस प्रकार उसका उत्तर सही उत्तर से बारह सौ छह कम आया, तो गुणा की जाने वाली साथियों संख्या क्या होगी। इसके ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं, वो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर बात करते हैं साथियों बारह सौ छह लिखा है ना, तो बारह सौ छह लिख दोगे और नीचे क्या लिखोगे साथियों, इन दोनों का डिफरेंस लिख दोगे, यानी कि तिरपन माइनस पैंतीस यहाँ पर साथियों आ जाएगा। तो तिरपन माइनस यहाँ पर पैंतीस आ गया। अब अगर बात करें साथियों बारह सौ छह भाग क्या आ जाएगा, तेरह में से साथियों पांच जाएंगे तो कितने बचेंगे साथियों, यहाँ पर साथियों आठ बचेंगे, चार में से तीन जाएगा एक बचेगा। तो अब इसको साथियों कट कर लो। अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर हम लोग देखिए तीन छंग आपका अट्ठारह हो जाएगा, तीन छंग आपका तीन छंग आपका अट्ठारह हो जाएगा, तीन चौक आपका साथियों बारह हो जाएगा, तीन दूना आपका छह हो जाएगा, छह छंग छत्तीस आपका हो जाएगा, ठीक है ना, और चार बचेगा, छह छंग छत्तीस, छह सत्ते आपका बयालीस हो जाएगा। तो गुणा की जाने वाली संख्या क्या थी साथियों, सिक्सटी सेवन थी, और सिक्सटी सेवन यानी कि सड़सठ कौन से ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर बी में है, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। चलिए उसके बाद देखिए, एक व्यक्ति दो घंटे में धारा के अनुदिश छब्बीस किलोमीटर प्रति घंटा चल रहा है। एक व्यक्ति दो घंटे में लिखा हुआ है, तो दो घंटे में जब छब्बीस किलोमीटर चल रहा है, धारा के अनुदिश चल रहा है, तो साथियों उसकी चाल क्या होगी, उसकी चाल साथियों तेरह किलोमीटर प्रति घंटा होगी। अरे भाई दो दो घंटे में चल रहा है ना इतना, तो तेरह किलोमीटर प्रति घंटा उसकी चाल होगी क्या, धारा के अनुदिश, ठीक है।
तो तेरह किलोमीटर प्रति घंटा उसकी चाल हो जाएगी धारा के अनुदिश, धारा के अनुदिश। किंतु लेकिन धारा के विपरीत वह चौदह किलोमीटर नाव, चौदह किलोमीटर नाव चला सकता है, यानी कि धारा के विपरीत दिशा में जाए, यानी कि कुल मिला के धारा के साथ साथ जाता है तो तेरह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है। इसमें धारा की गति भी है, लेकिन अगर साथियों बात करें धारा के विपरीत जाता है तो उसकी चाल कितनी होती है, तो उसकी चाल ये भी देखिए साथियों दो घंटे, दो घंटे की होगी, तो सात किलोमीटर प्रति घंटा जाएगी, ठीक है ना, सात किलोमीटर प्रति घंटा चली गई। चलिए तो अब अगर बात करें कि धारा की चाल क्या होगी, देखिए जब भी आपको दिया जाए कि धारा के साथ साथ अगर कोई तेरह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहा है और धारा के विपरीत दिशा में वो सात किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहा है या आ रहा है, तो धारा की चाल क्या होगी, धारा की चाल साथियों क्या हो जाएगी, इन दोनों का डिफरेंस कराओगे यानी कि तेरह माइनस सात और बटे में दो लगा दोगे, तो तेरह में से सात जाएगा साथियों कितना बचेगा, छह बचेगा, छह बटे दो क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो धारा की चाल जो आएगी साथियों वो तीन किलोमीटर प्रति घंटा की आएगी, इसलिए सही जवाब अगर आपका है ऑप्शन नंबर बी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि एक टेलीविजन तथा एक धुलाई मशीन, वॉशिंग मशीन में से प्रत्येक को बारह हजार पाँच सौ में बेचा जाता है, यानी कि टेलीविजन को भी साथियों बारह हजार पाँच सौ में बेचा जाता है और धुलाई मशीन को भी बारह हजार पाँच सौ में बेचा जाता है। अगर टेलीविजन को तीस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है और धुलाई मशीन को तीस प्रतिशत हानि पर बेचा जाता है तो कुल सौदे में क्या होगा, लाभ होगा या हानि होगी? अगर हानि होगी तो कितने प्रतिशत की, और अगर लाभ होगा तो कितने प्रतिशत का। तो मैं आपको एक बात बता रहा हूं, वो आपको ध्यान रखना है। अगर कोई भी दो आइटम है उनको किसी भी रकम में बेचा जाता है, एक पर तीस प्रतिशत का मुनाफा होता है, कितने प्रतिशत का मुनाफा होता है, पैंतालीस प्रतिशत का, पचास प्रतिशत का, और एक पर उतने ही प्रतिशत की हानि होती है, तो सौ परसेंट कहा जा सकता है कि साथियों ये सब होने के बाद हानि ही होगी। क्या होगा, हानि ही होगी, ठीक है ना। तो अगर बात करें इसकी छोटी सी ट्रिक मैं आपको बता दे रहा हूं, सवाल का सेम यही आएगा, नंबरिंग बस बदलेगी, यानी कि टेलीविजन की जगह साथियों हो सकता हो बाइक आ जाए और इसकी जगह हो सकता हो कार आ जाए और एक रकम यहाँ पर लिख दी जाए, यानी कि इन दोनों को प्रत्येक प्रत्येक के इतने रुपए में बेचा जाता है, एक को बेचते हैं तो इतने का लाभ होता है और एक को बेचते हैं इतने की हानि होती है, तो कितने का सौदा में लाभ हुआ या हानि हुई बताइए। पहली बात हानि होगी इस सौदे में। अब क्या करना है आपको, जो ये प्रतिशत लिखा है ना उसका स्क्वायर आप कर दोगे और उसका स्क्वायर करने के बाद नीचे क्या लगा दोगे, सौ लगा दोगे, इसको कैलकुलेट कर लो, आंसर आपका आपके सामने आ जाएगा। तो तीस स्क्वायर यानी कि तीस गुणा तीस हो जाएगा, बटे सौ है तो सौ हो जाएगा, इस जीरो से ये जीरो, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो तीन तिया कितना हो जाएगा साथियों, नौ हो जाएगा। तो कहा जा सकता है साथियों नौ प्रतिशत की क्या होगी, नौ प्रतिशत की हानि होगी। तो ऐसा कहां पर लिखा हुआ है साथियों, ऐसा तो ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न, यदि एक वर्ग के विकर्ण की लंबाई कितनी है, बीस सेंटीमीटर है, तो इसका परिमाप क्या होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। फिर से मैंने आपको बता दिया, देखिए अगर बात करें वर्ग का परिमाप आपसे पूछा जा रहा है, मान लीजिए वर्ग साथियों ये है, वर्ग ये है और वर्ग की लंबाई, विकर्ण की लंबाई, विकर्ण आपका ये होता है। अगर इसकी लंबाई साथियों 20 दे रखी है तो वर्ग का परिमाप क्या होगा? वर्ग का परिमाप क्या होता है? मतलब अगर इसकी लंबाई 5 है तो इसकी लंबाई 5 है, इसकी लंबाई 5 है, इसकी लंबाई 5 है, कितनी बार 5 5 आया है तो साथियों कुल मिला के इसका परिमाप कितना होगा? इसका परिमाप 20 होगा अगर इसकी एक भुजा की लंबाई 5 है, ठीक है ना। अगर बात करें देखिए वर्ग का विकर्ण का सूत्र क्या होता है, तो वर्ग का विकर्ण का सूत्र क्या होता है, या मैं कहूं साथियों वर्ग की भुजा क्या होती है, ये मैं आपको एक बार बता देता हूं। देखिए वर्ग की भुजा बराबर साथियों क्या होता है, ये आपको मालूम होना चाहिए। वर्ग की भुजा बराबर होता है विकर्ण बटे रूट टू। क्या? विकर्ण बटे, विकर्ण बटे रूट टू यहां पर हो जाएगा, विकर्ण बटे रूट टू हो जाएगा। अच्छा, वर्ग की भुजा यहां पर दे रखी है, यानी कि वर्ग की लंबाई की अगर बात करें साथियों, जो एक वर्ग के विकर्ण की लंबाई है ना, वर्ग के विकर्ण की लंबाई दे रखी है, तो विकर्ण की जगह तो 20 आ जाएगा। तो वर्ग की भुजा कितनी निकलेगी साथियों? वर्ग की भुजा निकलेगी साथियों 20 बटे रूट टू, ठीक है। तो ये क्या हो गया एक तरीके से साथियों, ये आपका एक तरीके से क्या हो गया, ये यही हो गया, ठीक है ना। ये मतलब भुजा की जो लंबाई है वो कितनी है, बीस बटे रूट टू है, तो बीस बटे रूट टू है। अब अगर बात करें इसकी लंबाई, जब ये बीस बटे रूट टू है तो ये भी बीस बटे रूट टू होगी, ये भी बीस बटे रूट टू होगी, ये भी बीस बटे रूट टू होगी। तो परिमाप निकालने के लिए साथियों हम क्या कर सकते हैं, बीस बटे रूट टू गुणा चार कर देंगे, ठीक है ना, गुणा चार कर तभी तो इसका परिमाप निकलेगा। अब अगर बात करें साथियों, अब यहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं, देखिए यहां पर साथियों अब इसको कैलकुलेट किस प्रकार से आप कर सकते हैं ये एक बार देख लीजिए। रूट टू लिखा है ना, तो रूट टू हमने लिख लिया, 20 लिखा है 20 लिख लिया साथियों। अगर बात करें ये दो को दो में हम तोड़ लेंगे, एक को चार की जगह साथियों दो लिख लेंगे और जो दो बचा है उसकी जगह पर हम रूट टू रूट टू लिख देंगे। अब इस रूट टू से साथियों ये रूट टू कैंसिल हो जाएगा, ऊपर क्या बचेगा, चालीस रूट टू बचेगा। क्या ऊपर साथियों चालीस रूट टू बचेगा, तो चालीस रूट टू के ऑप्शन में है साथियों, बिल्कुल है ऑप्शन नंबर ए में है, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। अब उसके बाद देखेंगे साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। चलिए, साधारण ब्याज की किसी दर से दो हजार रुपए पांच वर्ष में छब्बीस सौ हो जाते हैं। यदि ब्याज की ब्याज की दर पहली दर से तीन प्रतिशत अधिक हो जाती है तो उतने ही समय में उतनी ही धनराशि कितनी हो जाएगी बताइए। ये सिंपल सा साथियों सवाल है और ये आपसे पूछा जा रहा है, देखिए और बताइए साथियों सही जवाब आपका यहाँ पर क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पर क्या क्या दे रखा है, साधारण ब्याज की किसी दर से दो हजार रुपए का, यानी कि पी की अगर बात करें तो साथियों दो हजार रुपए है, पी दो हजार रुपए है। कितना समय है साथियों, टी की अगर बात करें पांच वर्ष है, कितना हो जाता है साथियों छब्बीस सौ हो जाता है, यानी कि ए की अगर बात करें साथियों वो छब्बीस सौ है। तो जब मूलधन साथियों कितना है, यानी कि पी दो हजार है, ए साथियों छब्बीस सौ है, तो साधारण ब्याज कितना होगा, छह सौ ही तो होगा, छह सौ ही तो होगा साथियों। उसके बाद कहा गया है कि यदि ब्याज की दर पहली दर से तीन प्रतिशत अधिक कर दी जाए। अब सबसे पहला तो काम तो हमें यह करना पड़ेगा, ब्याज की दर हमें निकालना होगी। तो दर बराबर के साथियों क्या होता है, दर बराबर होता है, कह सकते हैं साथियों दर बराबर साधारण ब्याज गुणा हंड्रेड बटे पी और टी आ जाएगा। तो साधारण ब्याज कितना है, छह सौ अभी हमने निकाला, गुणा साथियों सौ यहाँ पर हो जाएगा। दर निकालना पहले और फिर उस दर में तीन प्रतिशत को जोड़ना है और फिर से निकालना है। अब यहाँ पर पी कितना है साथियों, दो हजार पी है, और साथियों अगर बात करें टी कितना है, पांच है, तो ये आपका आ गया।
इन तीन जीरो से साथियों ये, ये और ये आपका कैंसिल हो जाएगा। इस पाँच से साथियों ये जो कट होगा ना यहाँ पर बारह आ जाएगा, इस दो से बारह कट होगा साथियों छह आ जाएगी, यानी कि जो दर आपकी निकलेगी वो कितने प्रतिशत निकलेगी, वो छह प्रतिशत निकलेगी। अब कहा गया है कि पहली दर से अगर तीन प्रतिशत दर को बढ़ा दिया जाए, यानी कि बाकी सब कुछ सेम रखा जाए, सिर्फ दर की अगर बात करें, दर को साथियों तीन प्रतिशत बढ़ा देंगे तो छह से साथियों नौ हो जाएगी। तो अब हम लोग की अगर बात करें दर कितनी आ गई साथियों, दर आपकी नौ प्रतिशत आ गई। दर कितनी आ गई साथियों, दर आपकी साथियों नौ प्रतिशत आ गई। तो अब पूछा जा रहा है धनराशि क्या होगी, मूलधन क्या होगा, यह आपको कित-, मूलधन कितना हो जाएगा, मूलधन नहीं, धनराशि कितनी हो जाएगी, यानी कि ए बराबर आपसे पूछा जा रहा है। देखिए आपके पास साथियों पी भी है, पी कितना है दो हज़ार है, पी दो हज़ार है, और साथियों क्या आपके पास है, आपके पास साथियों समय पाँच वर्ष है, दर भी आपके पास है। तो अगर बात करें साथियों साधारण ब्याज अगर हम निकाल दे और साधारण ब्याज प्लस पी कर दे साथियों तो क्या आपको निकल जाएगा, ए निकल जाएगी, इनके धनराशि कितनी हो जाएगी। तो देख लेते हैं साधारण ब्याज सबसे पहले निकालते हैं। साधारण ब्याज क्या होता, बराबर क्या होता है, मूलधन, मूलधन आपका दो हज़ार है, समय आपका पाँच है, दर आपकी नौ है। चलिए इसको सौ से भाग दे देंगे, इन दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, बीस पंजे आपका कितना हो जाएगा साथियों, सौ हो जाएगा, और सौ की नौ से कराएंगे तो नौ सौ हो जाएगा, यानी कि साधारण ब्याज आपका जो निकलेगा साथियों वो नौ सौ निकलेगा। और मूलधन कितना है साथियों, मूलधन आपका दो हज़ार है, तो जाहिर सी बात है साथियों कितना हो जाएगा, उनतीस सौ हो जाएगा आपका। उनतीस सौ क्या हो जाएगा साथियों, ए हो जाएगा, मिश्रधन हो जाएगा। तो आंसर की अगर बात करें, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए अपनी सामान्य चाल की, अपनी सामान्य चाल की चार चाल से चलने पर एक व्यक्ति अपने, यहाँ पर साथियों चार बटे पाँच लिखा होना चाहिए, तो कुल मिला के साथियों चार बटे पाँच इसको कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं साथियों कि अपनी सामान्य चाल से चार बटे पाँच चाल से चलने पर एक व्यक्ति अपने गंतव्य पर 20 मिनट की देरी से पहुंचता है। अगर मान लेते हैं साथियों चार बटे पाँच का मतलब यह है, अगर वो पाँच चाल से चलता है, आप पाँच कुछ भी मान सकते हैं, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा कुछ भी मान सकते हैं, अगर वो पाँच चाल से चलता है लेकिन पाँच की जगह अगर वो चार चाल से चल रहा है तो उसको साथियों बीस मिनट की उसको देरी हो जाती है। अपने गंतव्य पर पहुंचने में आमतौर पर साथियों पर कितना समय लेता था। देखिए चाल की अगर बात करते हैं साथियों तो चाल क्या है, यहां पर लिखा हुआ है चाल चार अनुपात पांच है, यानी कि पहले चार से चलता था चाल, फिर पांच उसने कर दी। लेकिन जब चाल की अगर बात करें तो चाल अलग होती है साथियों समय से, ठीक है, यानी कि अगर बात करें जितने समय में वो पांच, पांच लेता है, जितने समय जितनी दूरी चलने में पांच समय लेता है उतनी ही दूरी स-, चलने में साथियों चार समय लेता है। ये वाला इसको ए मान सकते हैं, एक तरीके से इसको बी मान सकते हैं। समय की बात करें साथियों, देखिए पांच समय से चार समय हुआ तो कितने मिनट की देरी हुई, बीस मिनट की देरी हुई, यानी कि पांच एक्स से चार एक्स हुआ तो बीस मिनट, यानी कि एक्स बराबर साथियों बीस हो जाएगा। तो कुल मिला के अगर बात करते हैं कि पहले साथियों अगर बात करें पांच और बीस की गुणा करते हैं साथियों यहां पर हम लोग, तो अगर बात करते हैं साथियों, पहले 100 मिनट ले रहा था तो अब कितने मिनट लेगा, अब 80 मिनट लेगा, ठीक है, अब 80 मिनट लेगा। कहा गया है कि पहुंचने से वह आमतौर पर कितना समय लेता था, तो पहले तो साथियों कितना लेता था, 5 लेता था, यानी कि 4 4 से चलता था, तो 80 मिनट साथियों आपका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन इस 80 मिनट को घंटे में बदलना है तो इसलिए 60 से साथियों भाग कर देना होगी, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, ऊपर 4 आ जाएगा, नीचे 3 आ जाएगा। इसको करें साथियों 3 ये हो जाएगा, 3 एकम 3 बचा 1 ये हो जाएगा, एक सही एक बटे तीन घंटे आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो एक एक सही एक बटे तीन साथियों कहाँ पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। अब उसके बाद देखिए, ए किसी काम को 40 दिन में और बी उसी काम को 20 दिन में पूरा करता है। ए के द्वारा आरंभ करके बारी बारी से एक दिन कार्य करते किस दिन में, मतलब कितने दिन में किस दिन तक कार्य पूरा होगा, कितने दिन में कार्य पूरा होगा। देखिए सिंपल सा सवाल है, ए की अगर बात करते हैं साथियों 40 दिन में कोई काम करता है, बी की अगर बात करते हैं साथियों 20 दिन में कोई काम करती है। पहले हम ये देख लेते हैं कि टोटल काम कितना है और ए का एक दिन में कितना काम करता है और बी एक दिन में कितना काम करता है। तो एक नंबर ले लिया जो कि 40 से भी भाग हो जाए और 20 से भी भाग हो जाए, 40 से कम 40 और 20 दुना 40 हो जाएगा, ठीक है। अब हम कह सकते हैं ये टोटल काम 40 है। अगर टोटल काम साथियों 40 है और ए एक दिन में एक काम करता है और बी एक दिन में साथियों दो काम करता है। अब इसमें कहा गया है कि अगर बारी बारी से काम करे, यानी कि ए पहले काम करे एक दिन एक काम होगा और फिर दूसरे दिन ये बी काम करे जो कि दो काम होगा, तो कुल मिला के कहा जा सकता है कि दो दिन में कितना काम हो पाएगा, दो दिन में साथियों तीन काम हो पाएगा, ठीक है ना। बारी बारी का है ना, तो दो दिन में साथियों तीन काम हो पाएगा, दो दिन में दो दिन में तीन काम हो पाएगा। कहा गया है कि बारी बारी से एक एक दिन कार्य करते हैं, कितने किस दिन कार्य पूरा होगा, ये 40 काम साथियों कितने दिन में पूरा होगा ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। अब अगर बात करें साथियों, देखिए देखिए अगर साथियों यहां पर अगर बात करें इसकी गुणा किससे कराएं, 10 से कराएं तो का मामला नहीं जमेगा, 12 से कराएं साथियों, क्या 12 से कराएं तो इसकी भी गुणा कितने से कराना होगी, 12 से कराना होगी, यानी कि 12 दिन दूना 24, यानी कि कहा जा सकता है साथियों 24 दिन में जो है वो काम कितना हो जाएगा, 12 तीन छत्तीस, छत्तीस काम हो जाएगा। लेकिन हमें काम कितना कराना है, 40 काम कराना है, तो 25वें दिन कौन काम करेगा, ये करेगा। तो 25वें दिन की अगर बात करें, 25वें दिन कितना काम हो जाएगा, 36, ये यहां तक हो गया कंप्लीट, एक काम हो जाएगा। तो 25वें दिन साथियों 37 आपका काम हो जाएगा। 26वें दिन की अगर बात करते हैं, ये आपका दो काम बढ़ जाएगा क्योंकि ये काम करेगा दो, तो सैंतीस अड़तीस उनतालीस काम हो जाएगा, उनतालीस काम हो जाएगा। तो अगर बात करें साथियों 27वें दिन जो है ना वो पूरा पूरा काम हो जाएगा। तो यही तो पूछा गया था किस दिन कार्य पूरा हो जाएगा, तो 27वें दिन तक कार्य पूरा हो जाएगा, इसलिए सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। और जिनका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो ये क्लास साथियों आपको कैसी लगी, इस क्लास में आपने एकदम टॉप लेवल के Hindi के भी क्वेश्चंस देखे, सामान्य ज्ञान के भी क्वेश्चंस देखे, Reasoning के भी क्वेश्चंस देखे और MATH के भी क्वेश्चंस देखे, जैसे आपके एग्जाम में इस बार पूछे जाएंगे। मैं उम्मीद करूंगा साथियों इस क्लास से आपको बहुत फायदा मिलेगा आपके रियल एग्जाम में।